Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains. I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया हैं, खैरियत से हैं, अपना ध्यान रख रहे हैं और सिंसियरली एग्जामिनेशन की प्रिपरेशंस में आप लोग लगे हुए हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग लास्ट लेक्चर में History class 12th उसकी तीसरी किताब और उसका जो हमारा थीम नंबर 13 है उसके बारे में बातचीत कर रहे थे। इस, जिसमें हम लोग Mahatma Gandhi और जो नेशनल मूवमेंट खड़ा किया गया उसका जो क्रूशियल पीरियड है 1915-16 से 1948 तक का, उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने ये देख लिया था कि गांधी जी जो थे उनके विचार एक्चुअल में किस तरीके के थे, इंडियन नेशनलिज्म को लेकर उनका थॉट प्रोसेस क्या था। जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में उन्होंने इनॉग्रेशन में स्पीच दी थी, जब हम लोगों ने उसको पढ़ा तो उससे हमको एक बात समझ में आई कि गांधी जी ने लोगों के सामने एक फैक्ट क्लियर कट रख दिया था कि इंडियन नेशनलिज्म एक इलीट फेनोमेनन है और जो मेजॉरिटी ऑफ पीपल हैं, जिसमें पीजेंट्स आते हैं, जिसमें लेबरर्स आते हैं, इसमें उन, उन पर्टिकुलर लोगों का कोई रिप्रेजेंटेशन इस नेशनलिज्म में नहीं है। जब तक आप उनका रिप्रेजेंटेशन इसमें लेकर नहीं आएंगे, नेशनलिज्म, आज़ादी, स्वराज, ये सब इन बातों का कोई मोल नहीं बनता, इनका कोई सेंस नहीं बनता। बाद में फिर हम लोगों ने ये भी देखा था कि इनके जो ये विचार उन्होंने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में सामने रखे थे, उनको उन्होंने जब प्रैक्टिकल धरातल पर लागू किया तो उसके लिए उन्होंने क्या क्या किया, उसके लिए उन्होंने किन किन चीज़ों पर फोकस किया। फिर हम लोगों ने rowlatt act के बारे में बातचीत करी थी, फिर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में बातचीत करी थी, खिलाफत मूवमेंट में गांधी जी ने जो खिलाफत मूवमेंट को नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के साथ जोड़ा था उसके पीछे के क्या लॉजिक्स थे, उन सब चीज़ों के बारे में हम, हम लोगों ने बातचीत कर कर खत्म करी थी। आज उसी डिस्कशन को हम लोग आगे बढ़ाएंगे और हम लोग देखेंगे कि फर्दर 1920-21 के बाद से जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को कॉल ऑफ किया गया था वायलेंस के बाद में, उसके बाद में गांधी जी ने क्या फर्दर कॉन्ट्रीब्यूशंस वगैरह जो हैं वो दिए थे नेशनल मूवमेंट के लिए, और किस तरीके से उन कॉन्ट्रीब्यूशंस वगैरह ने आपके समाज को, आपके नेशन को इन्फ्लुएंस किया है, लोगों को एक पूरी की पूरी एक जनरेशन पर जादू की तरह गांधी जी जो हैं उनके विचारों ने असर किया था, और किस तरीके से लाखों की तादाद में लोग एक लीडर की आवाज़ पर निकल कर बाहर आ गए, सिर्फ एक बात के ऊपर कि हम लोग अहिंसा से, हम लोग सवय अनु, सविनय अनुज्ञा की मदद से लोग अंग्रेजों को झुका देंगे, हम हिंसा नहीं करेंगे, हम बदलाव लाएंगे, हम बदला नहीं लेंगे। इस पर्टिकुलर थॉट प्रोसेस की मदद से कि हम अंग्रेजों का दिल बदल कर रख देंगे और स्वराज वगैरह को जो है हासिल करेंगे अहिंसा और सत्य की ताकत से। इस पर्टिकुलर विचार ने किस तरह लोगों को जोड़ा, किस तरह गांधी जी ने लोगों को इस पर्टिकुलर विचार से इंस्पायर किया, मोबिलाइज किया, इन सारी चीज़ों को हम लोग आगे आज के लेक्चर में देखने वाले हैं। So now without any further ado here we begin and our first topic today is going to be a people's leader. हम लोग ये देखने वाले हैं कि ये लोगों के बीच में जो है एक लीडर के तौर पर किस तरह से निकल कर आए। 1916 में जब बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में बुलाए गए थे तब गांधी जी को फ्रैंकली स्पीकिंग कोई जानता नहीं था बहुत ज्यादा।
नेशनल लीडर के तौर पर उनकी कोई इमेज वगैरह नहीं थी, ना उनका कोई ऐसा कोई बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन था। उनको बुलाया गया था क्योंकि उन्होंने साउथ अफ्रीका में कुछ मूवमेंट्स वगैरह इंडियन के इंडियंस के लीड किए थे। अब 1916 से 1922 लगभग 6-7 सालों का वक्त गया है। अब इन 6-7 सालों में एक ऐसा व्यक्ति जिसको 1916 में हिंदुस्तान में कोई ऐसा जानता भी नहीं था, एक लीडर के तौर पर, एक पॉलिटिशियन के तौर पर, 1922 आते आते वो एक मास लीडर के तौर पर निकल कर आते हैं, वो एक जननायक के तौर पर निकल कर आते हैं। तो क्या फैक्टर्स थे कि Mahatma Gandhi का जिस तरीके का प्रभाव रहा उस तरीके से कोई और हिंदुस्तान में कोई और नेता इतना इन्फ्लुएंस नहीं डाल पाया। उनकी वजहों को, उनके पर्टिकुलर रीजंस को हम लोग तलाशेंगे, उन पर्टिकुलर चीजों को हम लोग इस हेडिंग में पढ़ने वाले हैं People's Leader में कि गांधी जी में ऐसी क्या खास बात थी कि वो जननायक बनकर उभर कर आए और उस लेवल तक जनता की नब्ज को छुआ जिस लेवल तक कोई और पॉलिटिशियन नहीं छू पाया। तो now we are going to see that. By 1922, Gandhi ji has transformed Indian nationalism, thus redeeming the promise he made in his BHU speech of 1916. 1916 में गांधी जी ने अपनी स्पीच में एक बात की थी कि भाई हमें अगर नेशनलिज्म को आगे लेकर जाना है तो हमें हमारे जो मेजॉरिटी है, जो मेजॉरिटी के तबके हैं जिसमें किसान आते हैं, जिसमें वर्कर्स आते हैं, इन लोगों को लेकर आना पड़ेगा। जब तक इन लोगों को नहीं लेकर आया जाता, जब तक इन लोगों को नेशनल मूवमेंट में, इन लोगों को आपका जो सामाजिक पटल है उसके उसके एकदम फ्रंट लाइन में लाके नहीं खड़ा किया जाता, तब तक किसी तरीके के कोई नेशनलिज्म, किसी तरीके के कोई स्वराज की बात करना बेमानी है, उसका कोई सेंस नहीं बनता। ये तब तक एक इलीट फेनोमेनन है, या तब तक ये जो संभ्रांत वर्ग के लोग हैं ये उनका मूवमेंट है जिसको कोई खास अपील, जिसकी कोई खास मास अपील नहीं है, जिसका कोई खास असर नहीं पड़ने वाला। गांधी जी ने क्लियर कट 1916 में बात कह दी थी। उन्होंने बोला था कि आप अपने लोगों की जो मेजॉरिटी है उनको आप जोड़िए, जिनका फिलहाल बीएचयू के इनॉग्रेशन में की जहां पर यह स्पीच दी गई थी वहां पर कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं हो रहा। इसी बात को फिर उन्होंने आगे लागू किया। सबसे पहले वो चंपारण में गए, उसके बाद में अहमदाबाद में गए, उसके बाद में आपका खेड़ा में गए, उसके बाद में rowlatt act हुआ, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ। हर जगह उन्होंने एक ही बात को एम्फेसिस किया, लोगों को जोड़ो। और लोगों से मतलब क्या है, जो मेन स्ट्रीम आपका जो हर तबका है, जो लोअर क्लासेस हैं, जो मिडिल क्लास हैं, इन लोगों को जोड़ो। इसका नतीजा ये निकला 1922 आते आते इंडियन नेशनलिज्म पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो गया था। 1916 में जहां गांधी जी खुद कह रहे हैं कि आपके नेशनलिज्म का मतलब है एक इलीट फेनोमेनन जिसमें संभ्रांत वर्ग के लोग हैं, अपर मिडिल क्लास या अपर क्लास के लोग हैं, जब उनको शौक चढ़ता है वो आके बैठते हैं, नेशनलिज्म की बातें करते हैं, और जब उनका मूड मन भर जाता है, मूड खत्म हो जाता है, उसके बाद में चले जाते हैं। वहां से जर्नी शुरू होती है और कई सारे मूवमेंट्स वगैरह के थ्रू होते हुए एक ट्रांसफॉर्म नेशनलिज्म गांधी जी के अथक प्रयासों से 1922 तक निकल कर आता है। अब हो यह रहा था कि इंडियन नेशनल मूवमेंट प्रोफेशनल या इंटेलेक्चुअल्स का मूवमेंट नहीं रह गया था। अब ये गरीब से गरीब शोषित वर्ग तक का आदमी जिसको दो वक्त खाने के लिए नहीं मिल रहा है उसका भी मूवमेंट बन गया था। वो भी अब खड़ा हो गया था अंग्रेजों के खिलाफ अड़ के कि मैं भूखा मर जाऊंगा, भूखा मर रहा हूं मगर उसके बाद भी मैं तुम्हारे खिलाफ लड़ूंगा, मैं और इसके लिए मैं हिंसा नहीं करूंगा, मैं गांधी जी के बताए हुए तरीकों पर चलूंगा, मैं सत्य और अहिंसा का सहारा लेके तुम्हें बदल दूंगा, तुमसे बदला नहीं लूंगा। इस पर्टिकुलर थॉट प्रोसेस के बेसिस पर इंडियन नेशनल मूवमेंट का वो ट्रांसफॉर्मेशन 1922 तक आपको देखने के लिए मिलता है कि अब ये 1916 1915 के पहले तक जिस तरह से चल रहा था और 1922 के बाद ये जिस तरीके से चला है, दोनों में बहुत ज्यादा जमीन आसमान का अंतर हो जाता है। अब ये नेशनलिज्म वो नहीं था जो पहले था। अब इस नेशनलिज्म में सब लोग आकर जुड़े थे, सब लोग अपनी जो आहुति जो है स्वतंत्रता की इस यज्ञ में दे रहे थे। अब ये नहीं रह गया था कि ये आ, किसी बड़े फाइव स्टार होटल की तरह हो जहां पर सिर्फ आपके बड़े वर्ग या ऐसे लोग जो जिनकी जेब में काफी पैसा हो सिर्फ वही लोग जाके खाना खा सकते हो। अब ये एक जनता ढाबा बन गया था जहां पर गरीब से गरीब आदमी भी जो है जाके दो पैसे देकर रोटी खा सकता है। तो इंडियन नेशनल मूवमेंट में इस तरीके का ट्रांसफॉर्मेशन आपको देखने को मिला। हजारों की तादाद में, लाखों की तादाद में आपके किसान, आपके जो मजदूर वर्ग है, आपके आर्टिसंस और बाकी सारे जो लोग हैं लोअर मिडिल क्लास के या फिर एकदम गरीब वर्ग के सब आकर जुड़ते हैं और ये ट्रांस मूवमेंट जो है अब जबरदस्त रूप से ट्रांसफॉर्म हो जाता है। ये बस वही वाली बात है कि अब आपका जो आ, कह सकते हैं, इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि एक ऐसा बच्चा जिसके पैरों में पोलियो हो गया था, जिसके पैरों में अब चलने की भी क्षमता नहीं थी, गांधी जी ने जादू कर दिया था और अब वो व्यक्ति और वो बच्चा मैराथन दौड़ने के लिए तैयार था। इस लेवल तक जो है आपको नेशनल मूवमेंट में ट्रांसफॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है। चलें अब आगे बढ़ते हैं। तो कई सारे अब ये जो लोग थे जो गांधी जी के साथ में फॉलोइंग, गांधी जी के फॉलोअर्स बने और गांधी जी को फॉलो करते थे, गांधी जी के बताए हुए रास्ते पर चलते थे, ये इनको सिर्फ एक पॉलिटिशियन के तौर पर नहीं देख रहे थे। ये ऐसा नहीं समझ रहे थे कि ये सिर्फ एक आ, इस तरीके से हैं कि एक सामान्य पॉलिटिशियन है जैसे कोई दूसरा नेता होता है उस तरीके से। अब ये वाली बात नहीं रह गई थी। वो गांधी जी को महात्मा के तौर पर वेनिरेट करने लगे थे, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जो नॉर्मल इंसान नहीं है, जो एक महान आत्मा है, जो हम जैसा सामान्य व्यक्ति नहीं है, हम सबसे थोड़ा सा अलग है, हम सबसे थोड़ा हटकर है, जैसे भगवान बुद्ध हैं या फिर महावीर हैं, जैसे उनको हम लोग सामान्य मनुष्य नहीं मानते, उनको अवतार मानते हैं। उतना उस तरीके का वेनिरेशन नहीं कि भगवान मान लिया जाए, मगर हाँ इनको एक संत, इनको एक आ, कह सकते हैं कि हम लोगों में जो एक ज्यादा एल्डर होते हैं, जो एक जिनको आप आ, बहुत ज्यादा सम्मान देते हैं, जैसे साधु संत हो गए, महात्मा हो गए, उस तरीके का वेनिरेशन जो है आपको अब देखने के लिए मिल रहा है। उस तरीके की श्रद्धा भाव जो है लोगों के मन में गांधी जी के लिए आने लगी है। कई लोग उनको गांधी जी के नाम से भी जानते थे, कई लोग गांधी जी बोलते थे और कई लोगों ने अब सिंपली महात्मा या फिर बापू कहना शुरू कर दिया था। अब वो रीजंस जिसके कारण इस लेवल तक संत की तरह गांधी जी पूजे जाने लगे थे, उसके पीछे सब, उसके पीछे के मेन फैक्टर्स क्या थे? सबसे पहला फैक्टर तो यह था कि गांधी जी एकदम कपड़े उन्हीं लोगों की तरह पहनते थे, यानी कि गरीब से गरीब आदमी जिस तरीके के कपड़े पहनता है, एक धोती पहन रहे हैं या फिर एक खद्दर का कपड़ा पहन रहे हैं, एकदम एक लाठी लेकर चल रहे हैं, पैरों में खड़ाऊ डाले हुए हैं, इस तरीके की एक नॉर्मल जिंदगी जी रहे हैं, एकदम नंगे फकीर की तरह जो एक जीवन होता है उस तरीके से वो जी रहे हैं। सब कुछ छोड़ दिया है, कुछ नहीं बचा, अपना अपना कुछ नहीं रह गया, सब कुछ जो है दे दिया है। जिन लोगों की लड़ाई लड़ रहे हैं उसी उन्हीं लोगों की जो परिस्थिति है उसी परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को ढाल लिया और उसी हिसाब से रह रहे हैं। तो एक तो उन्हीं की तरह वो कपड़े पहन रहे हैं, उन्हीं की तरह वो जी रहे हैं और उन्हीं की भाषा बोल रहे हैं। अभी एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात थी कि इस वक्त में जनता जो है बहुत ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं हुआ करती थी। जनता जो है उसकी बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं कि लिटरेसी रेट बहुत ज्यादा नहीं था। अपनी भाषाओं वगैरह में हमारी पकड़ अच्छी थी, मगर हिंदी अंग्रेजी ना आने के कारण लोगों में हीन भावना हमेशा से भरी जाती थी। हमारे बड़े से बड़े लीडर गांधी जी के पहले जो है वो अंग्रेजी में अपने भाषण किया करते थे। अब वो बात जो है वो आपका नॉर्मल इंडियन मासेस वगैरह के साथ में कर रहे हैं, इंडियन जनता के साथ में कर रहे हैं, मगर भाषणबाजी जो हो रही है वो हो रही है अंग्रेजी में, और बाकायदा ऐसी इंग्लिश जिसमें एसेंट जो है वो ब्रिटिशर्स की तरह जो है वो रखा जा रहा है। आपका अंग्रेजी एसेंट में जो है, अंग्रेजों के जैसे एसेंट में जो है आप भाषण भाषण दे रहे हैं। उसी की जगह गांधी जी लोगों से उन्हीं की भाषा में बात कर रहे हैं, जो भाषा वो समझ सकते हैं उसी भाषा में उनके साथ में जुड़ रहे हैं। तो ये सारी चीजें जो हैं ये बाकी सारे लीडर्स वगैरह से उनको अलग करती थी। बाकी सारे लीडर जो करते थे वो सिर्फ बातें करते थे कि आप गरीब हैं, आपके लिए ये करेंगे, वो करेंगे, ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे। गांधी जी ने ये बोला था कि अगर तुम गरीब और मैं तुम्हारा लीडर हूं तो फिर अब मैं भी गरीबों की तरह रहूंगा। अब ये नहीं हो सकता कि मैं सूट बूट पहनूं और मैं एकदम ऐसे लोगों की बात करूं जिनके शरीर पे कपड़ा नहीं है, जिनके पेट में रोटी नहीं है, और मैं ये सारी बातें बढ़िया एक फाइन टेबल पर बैठकर शानदार डिनर करते हुए अच्छे तीन पीस के सूट में कर रहा हूं। ये नहीं होगा। अगर मैं गरीबों का लीडर हूं तो फिर मैं भी एकदम गरीबों की तरह रहूंगा, मैं भी उसी तरीके की जिंदगी काटूंगा, उतना ही मित व्ययी बन जाऊंगा, उतना ही कम पैसों में जीऊंगा, उसी तरीके का जीवन जीने की कोशिश करूंगा जिस तरीके का आप जी रहे हो। इन सारी वजहों के कारण लोगों को यह बात समझ में आई कि यह लीडर सिर्फ बातें नहीं करता, कपड़े हमारे जैसे पहनता है, हमारे जैसी हमारे जैसी मुश्किल जिंदगी जी रहा है, कम से कम में अपना काम चला रहा है, उसके बाद हमारी भाषा में बात कर रहा है, और सबसे बड़ी बात ये सिर्फ हमारे साथ में एम्फेसाइज नहीं करता, ये सिर्फ हम पर दया का भाव नहीं रखता, ये हमारे साथ आइडेंटिफाई कर रहा है। ये बोल रहा है कि अगर तुम गरीब और मैं तुम्हारा नेता हूं तो अब मैं भी गरीब हूं। मैं अब ये बात नहीं करने वाला कि फाइव स्टार होटल में बैठूंगा, तीन पीस का सूट पहनूंगा और उसके बाद में शानदार डिनर करते हुए बोलूंगा कि देश में गरीबी बहुत है। ऐसा नहीं होने वाला। अगर गरीबों का लीडर हूं तो फिर मैं भी भूखा मरूंगा तुम्हारे साथ में, नहीं तो फिर मैं तुम्हारे साथ बैठ के रोटी खाऊंगा, तुम्हारे साथ ही बैठकर रोटी रोटी तोड़ूंगा। जब तक तुम्हारे पेट में अनाज नहीं जाएगा तब तक मेरा भी पेट पूरी तरह से नहीं भरेगा। इस लेवल का जो मास कन्विक्शन आपको देखने को मिलता है, ये गांधी जी को एकदम अलग जो है खड़ा करता है बाकी सारे लीडर्स के कंपैरिजन में, इनको ऑल टुगेदर एक अलग फेनोमेनन के तौर पर लेकर आता है। और यही वजह है कि ये जादू की तरह काम करते हैं, या फिर ये जादू की तरह जो है लोगों के दिमाग पर छाते चले गए, इनके जो विचार हैं उसके साथ में लोग जुड़ते चले गए। यहीं से एक बहुत इंटरेस्टिंग लेसन आपको लीडरशिप का निकल कर आता है। लीडर और बॉस में एक बहुत बेसिक फर्क होता है। बॉस आपको इंस्ट्रक्शंस देता है, लीडर आपको इंस्ट्रक्शंस नहीं देता। लीडर आपके साथ में वो काम जुड़कर करता है। वो ये नहीं बोलता कि तुम ये कर लो, मैं खड़ा होकर यहां पे देख रहा हूं। वो ये बोलता है कि आओ हम मिलकर इसको साथ में करते हैं। गांधी जी में और बाकी लीडर्स में बस यही फर्क आ गया था। बाकी लोग बोलते थे कि आप लोगों की परिस्थितियां ठीक नहीं है, हम आपके लिए कुछ करेंगे। गांधी जी ये बोलते थे कि आपकी परिस्थितियां ठीक नहीं है और मैं समझ रहा हूं आपकी परिस्थितियां ठीक नहीं है, मैं आपके साथ इन परिस्थितियों में तब तक आपकी जैसी स्थिति में जीऊंगा जब तक मैं आपकी परिस्थितियों को बदल नहीं देता। यह एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसके कारण गांधी जी बाकी सारे लीडर से एकदम अलग खड़े हो जाते हैं, बाकी सारे लीडर से ऑल टुगेदर अलग आपको समझ में आते हैं। चलें जी आगे बढ़ते हैं। तो गांधी जी को जो बातें अलग करती हैं जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे, खास तौर पे उनकी ड्रेस की अगर आप बात कर लें, जिस तरीके के कपड़े पहनते थे, एक धोती पहनते थे, पूरा ऊपर का तन जो है आपने अपना उघाड़ के रखा हुआ है, सर्दियों में एक आप खद्दर का शॉल डाल लेते थे, एक लाठी पकड़ के चल रहे हैं। इस पर्टिकुलर ड्रेस के कारण, इस पर्टिकुलर ड्रेसिंग स्टाइल के कारण लोगों ने उनके साथ उनके साथ जुड़ते चले गए। ये एक बहुत या लोगों के साथ में उनका जो आइडेंटिफिकेशन था वो बहुत स्ट्राइकिंगली उनकी इस ड्रेस से दिखता था। क्वेश्चन ये उठता है कि गांधी जी क्या हमेशा से ऐसे कपड़े पहनते थे, क्या हमेशा से ऐसे रहते थे, या किसी पर्टिकुलर घटना के बाद उन्होंने इस तरीके से रहना शुरू किया है? तो इसका जवाब यह है कि 1921 तक गांधी जी भी नॉर्मल आपके कपड़े वगैरह पहना करते थे और इस तरीके से सर वगैरह जो है मुंडा के नहीं रखा करते थे। एकदम सन्यासी या संत जैसी जिंदगी 1921 तक गांधी जी भी नहीं जी रहे थे। हालांकि वो काफी नॉर्मल जिंदगी जिया करते थे, जैसा कॉमन मिडिल क्लास का आदमी होता है, मगर एकदम जो महात्मा वाली छवि बनी है उसके पीछे काफी सारे फैक्टर्स हैं। 1921 में हुआ यह कि ये साउथ इंडिया के के टूर पे गए हुए थे। मद्रास में इन्होंने कुछ ऐसे लोगों को देखा जिनकी स्थिति एकदम खराब थी, इतनी बुरी हालत में थे कि एक कपड़ा जो है उससे अपने जिस्म को लपेट रखा है, अपने शरीर को जो है छुपा के रखा हुआ, और उससे भी आप पूरा जो अपनी बॉडी है उसे कवर नहीं कर पा रहे हैं। जब उन्होंने ये देखा कि इस तरीके की स्थिति में आपके यहाँ के लोग रह रहे हैं, जब निम्न से निम्न वर्ग के तबके की अगर बात करो उसकी ये हालत है, ये गांधी जी ने देखी। उस दिन उन्होंने प्रण लिया कि जब तक मैं इन लोगों की परिस्थितियां ठीक नहीं कर देता, मैं अपने शरीर से भी ये जो कपड़े वगैरह हैं वो त्याग दूंगा, और जो मेरा सबसे बुरी हालत में जो सबसे एकदम गए से गया बीता जो, जो मेरा गरीब है इस देश का, जिस तरीके से रह रहा है उस तरीके से मैं रहूंगा। वो दिन का दिन था और उसके बाद में जब तक गांधी जी जिए तब तक उन्होंने फिर शरीर के ऊपर से वस्त्रों का त्याग कर दिया, एक धोती पहना करते थे और इसके बाद में अगर आप सर्दियों में कभी कभार ऊपर आपका जो एक शॉल वगैरह लेते थे खद्दर का, एक लाठी पकड़कर चलते थे, एक चश्मा पहनते थे, इसके अलावा अपने बाल मुंडा लिए, सब कुछ एकदम जो एक स्थिति होती है जिसमें एकदम आपके देश का सबसे गरीब आदमी जिस परिस्थिति में रहता था उस पर्टिकुलर परिस्थिति में गांधी जी ने रहना शुरू किया। और कन्विक्शन देखिए इस व्यक्ति का, जिस दिन ये प्रण लिया उसके बाद से जिस दिन तक मौत नहीं हो गई, जिस दिन तक प्राण नहीं त्याग दिए, उस दिन तक यही पर्टिकुलर जो है आपके कपड़े वगैरह रहे, यही आपका ड्रेसिंग सेंस रहा। ना सर पे बाल रखे, ना अपने शरीर के ऊपर जो है अपने ऊपर का जो तन, तन है वो उघाड़ के रखा, ना इस पर कपड़े डाले, नीचे सिर्फ आप एक धोती वगैरह पहना करते हैं छोटी सी, जिससे आपका एक पर्टिकुलर जो है शरीर का हिस्सा छुपाया जा रहा है। इसके अलावा टोटल लंग धड़ंग इस तरीके से आप रह रहे हो जिस तरीके से आपके देश का सबसे गया बीता जो तबका है, सबसे गया बीता जो शोषित वर्ग है, जिस तरीके से रह रहा है। इस लेवल तक अगर कोई आदमी अपना कन्विक्शन दे रहा है, इस लेवल तक अगर कोई आदमी आपके साथ आकर जुड़ रहा है, तो फिर नो डाउट इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि लोग भी जो है उसके लिए जान देने को तैयार हो गए, लोग भी जो है उसके साथ में आके जुड़ते चले गए और उनके साथ में आके खड़े होते चले गए। साथ ही साथ अभी जो नया अपीयरेंस था जिसमें आपने सर मुंडा लिया है, अपने बाल वगैरह शेव करवा दिए हैं, आप सिर्फ एक धोती या एक लॉइन क्लोथ पहन रहे हो और पूरी तरीके से जैसा आपका जिन लोगों को आप रिप्रेजेंट कर रहे हो पूरी तरीके से आप उनकी तरह बन गए हो। इस पर्टिकुलर ड्रेसिंग में आपका एसिटिज्म और एब्सेंटिज्म भी दिखती है। एसिटिज्म का मतलब यह है कि सब कुछ छोड़ दिया है, इस आदमी को कोई मोह माया नहीं है। जैसे एक संत सब कुछ हर चीज का त्याग कर देता है, हर वो चीज जो आप आ, आपको प्रिय थी आपने उसका त्याग कर दिया। और एब्सेंटीन्स का भी यही मतलब होता है कि जो जो चीजें अच्छी लगती थी अब कुछ नहीं खाना, जो जो चीजें अच्छी लगती थी उनका कोई आपने किसी तरीके से उपभोग नहीं करना है, किसी तरीके से उसका कोई सेवन नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, सब कुछ छोड़ दिया है। जिस जिन लोगों का मैं रिप्रेजेंटेशन कर रहा हूं उन्हीं की तरह जो है मैं जिंदगी जीऊंगा। अब ये सारी क्वालिटीज इनफैक्ट ये एक बात और भी बताती हैं कि गांधी जी जो थे वो कंज्यूमरिस्ट कल्चर जो था दुनिया का कि हर चीज का उपभोग किया जाए, मजे से जिंदगी जी जाए और इस तरीके की जो है क्वालिटी लाइफ जी जाए, शानदार से शानदार चीजें जो है वो की जाए जिंदगी में। गांधी जी इन सब के से अलग थे, उन वो इन सब चीजों के अपोजिशन में थे, वो सेलिब्रेट करते थे एक सामान्य जीवन, एक ऐसा जीवन जिसमें बहुत ज्यादा कंज्यूमरिज्म नहीं हो, जिसमें जिस उतनी चीजें हों जितना आपकी बेसिक जिंदगी जीने के लिए जरूरी है, उसके ऊपर किसी और चीज की आवश्यकता नहीं है। इस तरीके का एम्फेसिस उनका हुआ करता था और ये एम्फेसिस उन्होंने पूरी जिंदगी जो है अपने जिस तरीके का जीवन जिया, अपने आचार में, अपने विचारों में, अपने व्यवहार में उन्होंने दिखाया। चलें जी आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ ये एक चीज और किया करते थे, ये अपने दिन का कुछ हिस्सा जो है चरखा चलाने में बिताया करते थे और दूसरों को भी जो है उन्होंने, दूसरे जो आपके नेशनलिस्ट लीडर थे, जो आपकी जनता थी, उनसे भी बोला कि आप दिन का कुछ हिस्सा जो है चरखा वगैरह चलाया करें, चरखा वगैरह चला के खद्दर बनाया करें, जो खादी है, खादी का जो कपड़ा है उसको बुनने का भी काम जो है आप किया करें। खुद भी करते थे, दूसरों से भी बोला। फिर वही बात निकल कर आती है, जो काम खुद नहीं करते थे वो दूसरों से भी नहीं बोलते थे और जो काम खुद करते थे वो दूसरों से भी करने के लिए इंकरेज किया करते थे। तो ये फिर वही बात आ जाती है कि लीडर और बॉस के बीच का जो फर्क है आपको यहां पर समझ में आता है। बॉस सिर्फ बोलता है कि ऐसा ऐसा कर लो, खुद करेगा जरूरी नहीं है और जनरली खुद करेगा नहीं, वो आपसे करवाएगा। लीडर वो काम खुद कर रहा है और इंस्पायर कर रहा है आपको करने के लिए। वो ये नहीं बोलेगा कि कर लो, वो ये बोलेगा कि आओ साथ मिलकर करते हैं। बहुत बेसिक डिफरेंस है मगर बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो एक लीडर को एक बॉस से या फिर इस तरीके एक जो डिक्टेटर से अलग करती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। तो ये जो एक्ट ऑफ स्पिनिंग है, इसकी एक वजह तो ये थी कि गांधी जी जो है लोगों को एक सेल्फ रिलायंस की बात समझाना चाह रहे थे, एक संदेश दे रहे थे कि अपने खुद के कपड़े तक खुद बनाओ, अंग्रेजों से आपको लेने की जरूरत नहीं है। मैनचेस्टर का जो ये सस्ता कपड़ा आ रहा है कोई जरूरत नहीं है, हाथ मा, पैर मारो, अपना एफर्ट दो, अपने खादी का खद्दर का कपड़ा बनाओ और उसे पहनो। उससे कम से कम यह है कि तुम्हें उस कपड़े की वैल्यू भी समझ में आएगी क्योंकि अपनी मेहनत लगाकर आपने बनाया हुआ है। दूसरी बात, गांधी जी ये पर्टिकुलर जो एक्ट ऑफ स्पिनिंग है, जो आपका चरखा चलाते थे, इससे एक चीज और ये बताना चाह रहे थे कि ये कास्ट की बाउंड्रीज वगैरह को तोड़ने के लिए भी जो है एक एक्टिविटी वगैरह थी, क्योंकि जनरली ट्रेडिशनल कास्ट सिस्टम में जो चरखा वगैरह चलाया जाता था और इससे कपड़े वगैरह बनाने का काम कुछ सर्टेन कास्ट वगैरह तक जो है वो सीमित था। तो लोगों के बीच में जो कास्ट की भावना है, जो एक जातिवाद है, इसको भी कम किया जाए, इसके लिए भी एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन था कि कोई काम करने से कोई एक सर्टेन काम किसी एक पर्टिकुलर जाति के लिए नहीं बना हुआ और कोई एक पर्टिकुलर काम अगर अलग अलग जातियों के लोग करेंगे उससे कोई छोटा बड़ा नहीं हो जाता। एक तो ये आपका जो है एक पर्टिकुलर संदेश वगैरह देने के लिए काम किया गया। ट्रेडिशनल कास्ट सिस्टम की जो बाउंड्रीज वगैरह बनी हुई थी, जो प्रिवेल करती थी, उनके उनको तोड़ने की दशा में एक सिंबॉलिक संदेश गांधी जी चरखा वगैरह चलाकर दिया करते थे। इसके अलावा आपका जो मेंटल लेबर है और मैनुअल लेबर के बीच में एक जो फर्क था, और इसके बेसिस पर जो आपको काफी ज्यादा डिफरेंसेस देखने को मिलते थे सोसाइटी में कि जो आदमी पत्थर तोड़ रहा है, दिन भर पत्थर तोड़ने के बाद भी मजदूरी में उसे कुछ नहीं मिल रहा, और जो आदमी बढ़िया बाबू बना हुआ डेस्क पे बैठा हुआ है उसको अनशन पे तनख्वाहें मिल रही हैं। ये जो इन दोनों के बीच में काफी ज्यादा बैरियर था, गांधी जी के संदेश भी दे रहे थे कि इस बैरियर को भी हमको तोड़ना है, इसको भी हम लोग आगे लेकर नहीं चल सकते। मैनुअल लेबर और मेंटल लेबर के बीच में जो एक बहुत ज्यादा आपका बाउंड्रीज बनी हुई है और लोग मजदूरी के काम को एकदम गया, गया बीता समझते हैं, और मेंटल लेबर अगर आप बैठे हुए बाबू बनकर और वो काम कर रहे हो तो उसको बहुत इज्जत की निगाह से देखा जाता है, तो ये चीज ठीक नहीं है। खद्दर का अपना कपड़ा खुद बनाओगे, हाथ पैर मार के और उसको पहनोगे तो ये बात आपके दिमाग में ज्यादा बेटर तरीके से बैठेगी। ये गांधी जी का एक पर्टिकुलर थॉट प्रोसेस था और उसी को आगे लेकर वो चरखा वगैरह जो है चलाया करते थे। चरखे के बारे में और थोड़ी सी हम लोग बातचीत करेंगे। चरखे को लेकर गांधी जी का क्या थॉट प्रोसेस था और जो मॉडर्न मशीन्स वगैरह आ रही थी इनको लेकर क्या विचार वगैरह थे, अब वो हम लोग इस पर्टिकुलर जो आर्टिकल है जो गांधी जी का खुद का लिखा हुआ है, यंग इंडिया में छपा था, ये यंग इंडिया उनकी एक मैगजीन हुआ करती थी, उसमें उन्होंने छापा था कि चरखे को लेकर उनके क्या विचार हैं, नई जो मॉडर्न मशीन्स और इंडस्ट्रीज लग रही हैं उसको लेकर क्या विचार हैं, सेल्फ रिलायंस और हार्ड वर्क को लेकर, सेल्फ वर्क को लेकर, मैनुअल लेबर को लेकर क्या विचार है, उन सारी चीजों पर ये उनका खुद का लिखा आर्टिकल है। अब हम लोग इसके बारे में बातचीत करेंगे। तो गांधी जी से कई बार ये पूछा जाता था कि चरखा क्यों इतना चलाते हैं, मशीनों को लेकर इतना क्या विरोध है। उस पर गांधी जी ने यंग इंडिया अपनी मैगजीन में अपना पक्ष जो है रखा था, तो वो हम लोग देखेंगे। उसके पहले थोड़ा सा गांधी जी का क्या पर्सपेक्टिव था वो समझेंगे, वो यहां पर लिखा हुआ है, और फिर गांधी जी के अपने खुद के शब्दों में उन्होंने क्या बातें कही हैं वो यहां पर। तो गांधी जी ने क्या बोला था मशीन्स को लेकर, चरखे को लेकर, खद्दर को लेकर, वो सारी बातें यहां पर हैं, ये उनके खुद के शब्द हैं, अभी इसको देखेंगे। मगर पहले हम लोग ये समझें कि गांधी जी का मॉडर्न एज में मशीन्स को लेकर वो बाकी सारा क्या, उनका क्या थॉट प्रोसेस था वो यहां पर लिखा हुआ है। तो Mahatma Gandhi was profoundly critical of the modern age in which machines enslaved humans and displaced labour. यानी कि ये जो मॉडर्न एज आई है जिसमें आपकी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है और मशीनें वगैरह जो हैं बड़े पैमाने पर इस्तेमाल हो रही हैं, जिसमें लोगों से जो है आप काम आप नहीं करवा रहे हो, आप लेबर वगैरह से जो पहले काम करवाते थे और सौ आदमियों को आपने लगा रखा था लेट से एक जगह पे काम कराने के लिए, उनको हटाकर आपने उसकी जगह पर एक मशीन लगा दी और अब उस मशीन के साथ में लेट से सिर्फ आपको दस आदमियों की जरूरत है, नब्बे को आपने काम से निकाल दिया। तो इस तरीके का जो ये मॉडर्न एज में मशीन की मदद से पूरा का पूरा इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा था, गांधी जी इसके का, इसके प्रोफाउंडली खिलाफ थे। वो चाहते थे कि इस तरीके का इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होना चाहिए जिसमें मशीन जो हैं या फिर इंसान जो है वो मशीनों के ऊपर अपने कामों के लिए निर्भर हो जाए और जो लेबर वगैरह है उनको डिस्प्लेस कर दिया जाए। इसके अगेन इन अगेंस्ट में वो चरखा जो है, चरखे को एक सिंबल के तौर पर देखते थे जो ना सिर्फ जो मशीन्स को, टेक्नोलॉजी को ग्लोरीफाई नहीं करता था। He saw charkha as a symbol of humans society that would not glorify machines and technology. तो ये चरखे को एक ऐसे सिंबल के तौर पर यहां पर देखते थे जो मशीन्स को ग्लोरीफाई नहीं करता, टेक्नोलॉजी को ग्लोरीफाई नहीं करता। The spinning wheel moreover could provide the poor with supplementary income and make them self reliant. साथ ही साथ उनका यह मानना था कि लोगों को अगर आप चरखा चलाना सिखाओगे या फिर उनको मोटिवेट करोगे कि भाई चरखा चलाओ और उससे खद्दर वगैरह बनाओ, तो दो चीजें होंगी।
एक तो उनको ये समझ में, एक तो सेल्फ रिलायंस वगैरह जो है उनके अंदर वो डेवलप होगा कि आप अपने कपड़े वगैरह तक जो है खुद बना सकते हैं। दूसरे शब्दों में आप एक संदेश दे रहे हैं कि आप अपना कोई भी काम खुद कर सकते हैं, बस आपको एफर्ट देने की जरूरत है। साथ ही साथ यह है कि अगर इस तरीके से वो अपना, अगर जो गरीब लोग हैं चरखा वगैरह चलाएंगे तो उनके पास में काफी ज्यादा मात्रा में खद्दर आएगा। अब रोज अगर चरखा चला रहे हो, रोज कपड़ा बना रहे हो, तो वो कपड़ा खुद तो आप पहनोगे नहीं, उसको ऑब्वियस सी बात है दो तीन पीसेस आप अपने काम के लिए रख लोगे, पर्सनल कंजम्पशन के लिए, बाकी आपको मार्केट में बेचना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप जो गरीब लोग हैं वो चरखा वगैरह चलाएंगे तो उनके पास में एक तो सेल्फ रिलायंस का मतलब, रिलायंस का मतलब समझ में आएगा कि अपने तन को ढकने वाले कपड़ों से लेकर अपनी बेसिक जरूरतों की सारी जो चीजें आप अपने घर पे या फिर अपने एफर्ट से बना सकते हो, उसके लिए आपको मशीनों पर डिपेंड रहने की जरूरत नहीं है, या फॉर that matter आपको किसी पर डिपेंड रहने की जरूरत नहीं है। एक तो ये बात आप लोगों के दिमाग में उतरेगी। दूसरा ये कि आपके पास में सप्लीमेंट्री इनकम का एक नया स्रोत आ जाएगा, या फिर एक सिंबल आपको समझ में आ रहा है कि एफर्ट मारिए, अपना जो मेन काम कर रहे हैं इसके अलावा और लेबर लेबर वगैरह करिए, दूसरे काम करिए और उनकी मदद से आप जो है सप्लीमेंट्री इनकम वगैरह अपनी जनरेट कर सकते हैं। ये एक विचार गांधी जी का था। अब ये बात जो है अपने एनसीईआरटी के राइटर्स ने लिखी है यहां तक, मगर अब यहां से जो बातें हैं वो गांधी जी के खुद के शब्द हैं। दो आर्टिकल्स उनके छपे थे यंग इंडिया में, एक छपा था तेरह नवंबर 1924 को और एक छपा था सत्रह मार्च 1927 को, उसको शामिल किया गया है। तो अब ये वर्ड बाय वर्ड जो भी लिखा है गांधी जी के अपने विचार हैं। अब इनको हम लोग समझेंगे और इनकी मदद से हमको समझ में आएगा कि मशीन्स को लेकर और चरखे को लेकर, खद्दर को लेकर गांधी जी एक्चुअल में क्या सोचते थे, उन्हीं के शब्दों में अब हम इस बात को देख रहे हैं। What I object to is the craze for machinery as such. यानी कि मैं जिस चीज को ऑब्जेक्ट करता हूं, इंडस्ट्रियलाइजेशन में जो मशीनें लगाई जा रही हैं, फैक्ट्रियां बनाई जा रही हैं, इसमें जो मेरा ऑब्जेक्शन है वो मशीनों को लेकर एज सच नहीं है। मेरा ऑब्जेक्शन मशीनों को लेकर जो एकदम से क्रेज आया, लोग एकदम जो बावले हुए जा रहे हैं, पागल हुए जा रहे हैं, इस क्रेज को लेकर है। The craze is for what they called labour saving machinery. अब ये जो क्रेज है खास तौर पर ये उन मशीनों को लेकर है जिनको ये लोग कहते हैं लेबर सेविंग मशीनरी, यानी कि ऐसी मशीन्स जो लेबर सेव कर रही है, यानी कि ऐसी मशीन जिसको लगाने के बाद में आपको मजदूरों की जरूरत नहीं पड़ेगी। Men go on saving labor till thousands are without work and thrown onto the open streets to die of starvation. यानी कि इन मशीनों को लेकर क्रेज है, जिन मशीनों को आप कह रहे हो लेबर सेविंग मशीन्स, यानी कि ऐसी मशीन जिनको लगा दिया तो आपको मजदूरों को रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आप उनके बिना भी जो है अपना काम चला सकते हो। दूसरे शब्दों में आपको मजदूरों को पैसा देने की जरूरत नहीं पड़ेगी और वो तनख्वाहें जो उनको देने में चली जाती हैं वो सारा का सारा पैसा बच जाएगा, तो आपकी जो इनकम है वो बढ़ जाएगी। मैं इस तरीके की लेबर सेविंग मशीन्स वगैरह का विरोधी हूं, क्योंकि अब आदमी करेगा क्या कि इस तरीके की मशीनें लगाता चला जाएगा, अब वो लेबर तो सेव करता चला जाएगा मगर वो हजारों लोगों को नौकरी से निकाल देगा, उनके पास में काम करने करने के लिए कोई काम नहीं होगा, वो सबके सब सड़कों में बेरोजगार घूमेंगे, भूखों मरने की नौबत आएगी और अल्टीमेटली स्टार्वेशन की स्टार्वेशन में या भुखमरी में मारे जाएंगे। मैं इस तरीके की मशीनों का विरोधी हूं, मैं इस तरीके की मशीनों को सपोर्ट नहीं करता। मैं चाहता हूं कि अगर आप मशीनें बना रहे हो जो आपका वक्त बचाएं, जो आपका टाइम, जो आपका वक्त बचाएं, आपका लेबर बचाएं। अगर आप ये बोल रहे हो कि ऐसी मशीनें वक्त बचा रही हैं, टाइम बचा रही हैं, लेबर बचा रही हैं, तो फिर मैं ये चाहता हूं कि अगर ऐसी मशीनें हैं जो वक्त बचा रही हैं, लेबर बचा रही हैं और आपको जल्दी कोई चीज कर कर दे रही हैं, तो फिर वो कुछ लोगों के लिए ऐसा काम ना करें, फिर वो पूरी की पूरी ह्यूमैनिटी के लिए, पूरी की पूरी मैनकाइंड के लिए वो काम करें। ये नहीं हो कि एक आदमी का जो वक्त बचाया जा रहा है उससे दूसरा जो है वो भूखा मर जाए क्योंकि उसके पास में काम करने के लिए नहीं है, नौकरी करने के लिए नहीं है। तो एक आदमी की का, की जो सेविंग है वो दूसरे आदमी की अनएम्प्लॉयमेंट में कन्वर्ट नहीं होनी चाहिए। ये एक बात है, इस बात को गांधी जी ने काफी ज्यादा कहा था। इसके आगे वो ये कहते हैं, I want the concentration of wealth not in the hands of few but in the hands of all. अगर आप ये बोल रहे हो कि मशीनों की मदद से समृद्धि आएगी, पैसा वगैरह जो है लोगों के हाथ में इकट्ठा होगा, तो फिर मेरी इच्छा यह है चार लोग या चौदह लोग या चालीस लोग जो है उन्हीं के हाथ में पैसा कंसंट्रेट नहीं होना चाहिए। फिर अगर वो पैसा जा रहा है तो फिर सबके पास जाए, सबका जो है एक साथ भला हो, सबका जो है एक साथ एक साथ जो है सबके हाथों में कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ होनी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यहां से फिर वही बात समझ में आती, गांधी जी चार लोगों का फायदा कराने में इंटरेस्टेड नहीं थे। गांधी जी ये चाहते थे कि अगर कोई भी नया बदलाव आता है तो पूरे के पूरे समाज का, पूरे की पूरी ह्यूमैनिटी का, पूरी की पूरी मानवता का उससे भला होना चाहिए, और अगर ऐसा भला नहीं हो रहा है तो फिर इस तरीके के चेंजेस वगैरह से हम लोगों को बचना चाहिए। ये एक आर्टिकल इन्होंने लिखा था मॉडर्न मशीन्स वगैरह जो आ रही थी उसके रिस्पेक्ट में। तो एक बात अपने को समझना पड़ेगी, गांधी जी एज सच इंडस्ट्रियलाइजेशन के विरोधी नहीं थे। कई लोग उनको प्रोजेक्ट करते हैं कि गांधी जी जो थे वो पीछे देखने वाले इंसान थे, वो आगे बढ़ने वाले या मॉडर्निस्ट किस्म के इंसान नहीं थे, वो मशीनों का विरोध करते थे। तो यहां से उन्हीं के शब्दों में अपने को एक बात समझ में आ रही है, गांधी जी मशीनों का विरोध नहीं करते थे, गांधी जी ऐसी मशीनों का विरोध करते थे जिसके कारण लोग बेरोजगार हो जाएं। साथ ही साथ उनका यह कहना था कि आप अगर यह तर्क दे रहे हो कि मशीनें लगाकर वक्त बचाया जा रहा है, लेबर बचाई जा रही है, कॉस्ट बचाई जा रही है और उससे प्रॉफिट बढ़ जाएगा, तो फिर ये सारी चीजों से फायदा सबका होना चाहिए। अगर चार लोगों का फायदा हो रहा है तो फिर मैं इस तरीके के फायदे में इंटरेस्टेड नहीं हूं। या तो अगर कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ हो रहा है तो सबके लिए हो, नहीं तो फिर ना हो। यह नहीं हो सकता है कि एक ऐसी मशीनें बनाओगे जिससे कुछ लोग कमाएंगे और बाकी सब लोग भूखे मर जाएंगे, बेरोजगार होकर। मैं इस तरीके की मशीनों के सपोर्ट में या फेवर में नहीं हूं। एज सच मैं मशीनों का विरोधी नहीं हूं, मगर ऐसी so called quote unquote labour saving machinery के विरोध में मैं हूं और रहूंगा। इस तरीके का थॉट प्रोसेस गांधी जी ने अपने इस आर्टिकल में दिया था। आगे जो सेकंड आर्टिकल है इसमें ये कहते हैं, khaddar does not seek to destroy all machinery but it does regulate its use and check its weedy growth. यानी कि जो मैं खादी बनाने के लिए लोगों को बोलता हूं, मैं कहता हूं कि Charkha चलाओ, अपने कपड़े खुद बनाओ, खादी वगैरह बनाओ, इससे मेरा ये इससे मेरा ये ऑब्जेक्टिव नहीं है कि वो मशीनों को मिटा दो या वो मशीनों को डिस्ट्रॉय कर दो जिनसे कपड़ा बनता है।
और बेचा जाता है, और मैं उसके अगेंस्ट में खड़ा हुआ हूं, इसलिए लोगों से बोलता हूं कि खादी बनाओ और Charkha चला के और उसकी मदद से काम करो। हां, मगर मैं ये जरूर चाहता हूं कि लोग इतना खद्दर बनाएं कि इससे इन मशीनों की जो ग्रोथ है उसको आ, मतलब ऐसा नहीं है कि अंडशंड रूप में जो है ये मशीनें हर कहीं लग रही हैं और हर कहीं पे जो है आपका कपड़े वगैरह इससे बनाए जा रहे हैं। मैं इस तरीके की चीजों को रोकने के लिए चरखे का इस्तेमाल जरूर करना चाहता हूं। यानी कि ये मैं ये कहीं नहीं कहता कि Charkha चलाओ, कपड़ा बनाओ और ये जो मशीनें लग रही हैं जिनकी मदद से कपड़ा बनाया जाता है इन सबको बर्बाद कर दो या इन सबको डिस्ट्रॉय कर दो, मैं ऐसा नहीं कहता। मैं ये कहता हूं कि Charkha चलाओ और उसकी मदद से एक अल्टरनेट जो खद्दर आप बना रहे हो उसको एक अल्टरनेट के तौर पर रखो जो दो काम करेगा। एक तो ये कि आपके पास में आपका जो ये मशीनों से बनकर कपड़ा आ रहा है उसके अल्टरनेट में कपड़ा होगा जिसकी क्वालिटी भी अच्छी होगी जिस और जिसकी ड्यूरेबिलिटी भी अच्छी होगी उन कपड़ों की अपेक्षा जो मशीनों से बनकर आ रहे हैं, तो ये अल्टरनेट। दूसरा ये कि ये अंडशंट रूप से ग्रो नहीं करेंगी ये मशीनें। लोग अगर अपना ट्रेडिशनल तरीका जो है कपड़े बनाने का वो बंद कर देंगे तो फिर मशीनें ही मशीनें हर जगह लगेंगी। इससे होगा ये कि एक दिन लोगों को लोग जो है बाकी सारे जो पुराने मेथड थे कपड़ा बनाने के वो कर देंगे बंद। अब जो ये मशीनों की ग्रोथ एकदम पूरा मार्केट कैप्चर कर लेगी, उसके बाद उनकी मोनोपोली आ जाएगी। मैं नहीं चाहता कि ये लोग एकदम अपना एक छत्र अधिकार कर लें, ये मशीनों की जो है मोनोपोली आ जाए, इसका एक छत्र अधिकार कायम हो जाए। अगर ऐसा हुआ तो फिर हमारा काफी ज्यादा इससे होगा ये कि इनका एक पूरा का पूरा एक मोनोपोली बन जाएगी और ये फिर लोगों के ऊपर अपनी शर्तें डिक्टेट करेंगे। मुझे ये चीज पसंद नहीं है, मैं ये नहीं चाहता। तो हां, मैं ये नहीं चाहता कि मशीनों को बर्बाद कर दो जिनसे कपड़े बनाए जा रहे हैं, मगर मैं Charkha चला के लोगों को यह जरूर बोल रहा हूं कि इनका एक अल्टरनेटिव तैयार रखो और इनकी ग्रोथ पे एक लगाम लगाओ। इससे It uses machinery for the service of poorest in their own cottages. अब Charkha जो है जिसमें आप व्हील चला के कपड़ा बना रहे हो, है तो ये भी एक तरीके की मशीन। अब चलो ये मान लिया कि मॉडर्न सेंस में मशीन नहीं है, उसमें आप इलेक्ट्रिसिटी नहीं देते, आप उसमें स्टीम इंजन की मदद से, भाप की मदद से कुछ जो है मैनुअली ऑपरेटिंग आपके पार्ट्स की जगह ऑटोमेटिकली ऑपरेटिंग पार्ट्स वगैरह उसमें नहीं है, सब मैंने मान लिया, मगर ओवरऑल फिर भी हाथ से चलने वाली है। मगर Charkha है तो एक मशीन, तो ये एक ऐसी मशीन है, या फिर मैं चरखे का जो इस्तेमाल है उसको प्रमोट कर कर बेसिकली ऐसी मशीन को प्रमोट कर रहा हूं जो गरीब से गरीब जो लोग हैं उनकी मदद कर रही है और वो अपने कॉटेजेस में, अपने घरों में बैठकर इसको चलाकर अपना कुछ भला कर सकते हैं। The wheel is itself an exquisite piece of machinery. तो ये जो व्हील है, ये जो Charkha है, ये अपने आप में एक ऐसी मशीन है जो लोगों को बर्बाद नहीं करता, जो लोगों को डिस्ट्रॉय नहीं करता, मगर लोगों को एक अल्टरनेटिव देता है कि वो अपने घर में बैठकर सृजन कर सकते हैं, उत्पादन नहीं कर सकते, जो अपने घरों में बैठकर सृजन कर सकते हैं। और सृजन बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये क्रिएटिविटी भी लेकर आता है, ये सेल्फ रिलायंस भी लेकर आता है, ये आपको ये जो मशीन्स वगैरह का अंडरस्टैंड ग्रोथ हो रहा है उसके खिलाफ में भी एक अल्टरनेटिव देता है, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको आत्मशक्ति से परिचित कराता है। ये बताता है कि आपकी जरूरतें कितनी सीमित हैं और हर चीज के लिए आपको मशीन पर निर्भर होने की जरूरत नहीं है। आप बिना मशीनों के ऊपर निर्भर हुए भी अपनी जरूरतों को पूरा अपने मदद, अपने एफर्ट्स की मदद से कर सकते हैं। आपकी जरूरतें कम रखने का भी आपको संदेश देता है। तो ये सारी बातें जो है यहां से निकल कर आती हैं। गांधी जी के जो विचार थे मशीन्स के बारे में और चरखे के बारे में, वो हम लोगों ने यहां पर देखे हैं। चलें जी आगे बढ़ते हैं।
तो गांधी जी की फिर अब जैसे जैसे पॉपुलैरिटी बढ़ती चली गई, जैसे जैसे उनका लोगों के बीच में एक मास अपील बढ़ती चली गई, वैसे वैसे लोगों ने उनको कई सारे रूपों में जो है एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया और कई सारे नामों से उनको बुलाना शुरू कर दिया। कुछ लोग उनको गांधी बाबा बोलते थे, कुछ लोग गांधी महाराज बोलते थे और सिंपली कई लोग महात्मा बोलते थे, कई लोग बापू बोलते थे, कई लोग कुछ और बोलते थे। मगर अब जैसे एक ही लीडर के इतने सारे अलग अलग नाम हैं या प्र, प्र, प्रचलित हैं जनता में, जिनसे जिनकी मदद से जनता उनको एड्रेस कर रही है या फिर जनता उन पर्टिकुलर नामों से अगर उनको बुला रही है, तो ये एक अंडरस्टैंडिंग है कि उस व्यक्ति की जो अपील है वो समाज के कई सारे तबकों में, जरूरी नहीं है कि एक तबका जो गांधी बाबा बोल रहा है और दूसरा तबका भी गांधी बाबा ही बोले। कुछ लोगों ने गांधी बाबा बोलना शुरू कर दिया, कुछ लोगों ने गांधी महाराज बोलना शुरू कर दिया, एक तबके ने कुछ और नाम से बोलना शुरू कर दिया, कोई तबका महात्मा बोल रहा है, कोई बापू बोल रहा है, कोई बापूजी बोल रहा है। तो पॉइंट यह है कि जो किसी लीडर की अगर एक इस तरीके की परिस्थिति बनती है कि उसको देश भर में अलग अलग नामों से जाना जाने लगता है, तो ये एक इंडिकेशन है कि उसका समाज के अलग अलग तबकों में पकड़ है, उसकी समाज के अलग अलग तबकों में अपील है। कुछ लीडर्स होते हैं जो पर्टिकुलर एक सेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, एक कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, कास्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, तो उनकी अपील सिर्फ उसी तबके तक जो है रिलेटेड रहती है या कंफाइंड रहती है। गांधी जी इन सारे बंधनों में बंधे नहीं थे, गांधी जी पूरे हिंदुस्तानियों के एज अ वो लीडर थे और ये बात उनके जो जनता में अलग अलग नाम प्रचलित हैं उससे भी हमको समझ में आती है। क्योंकि कई बार क्या होता है, जैसे खासतौर पर साउथ में अगर आप देखेंगे आज के कंटेक्स्ट में तमिलनाडु वगैरह की बात कर लेते हैं, तो आपके कई सारे जो लीडर्स हैं उनको स्पेसिफिकली एक आध नाम से जाना जाता है, कॉमन नाम जो है उनका नाम की जगह कोई दूसरा कॉमन नाम है, उससे जनता उनको एड्रेस करती है। अब जिस व्यक्ति की तमिल सोसाइटी में मास अपील है, वहां पर उस पर्टिकुलर लीडर को एक और नाम से जाना जा रहा है, मगर उसकी जो अपील है वो सिर्फ उसी सोसाइटी तक कंफाइंड है। केरला में हो सकता है उसको उस नाम से ना जाना जाता, उसको उसके नाम से जाना जाता और उसकी कोई खास अपील ना हो। कर्नाटक में हो सकता है उसकी बिल्कुल अपील ना हो। पॉइंट यह है कहने का कि एक लीडर को अगर इस तरीके से एक नाम से कोई समाज एक उसके नाम की जगह कोई दूसरे प्रचलित नाम से अगर जनता जो है बुला रही है, तो ये एक इंडिकेशन है कि उस पर्टिकुलर सेक्शन में, उस समाज के उस तबके में उसकी एक पकड़ है, उसकी एक मास अपील है। गांधी जी को एक नाम से नहीं बुलाया बुलाया जा रहा, गांधी जी को कई सारे नामों से बुलाया जा रहा है। ये अपने आप में एक इंडिकेशन है गांधी जी की समाज के किसी एक तबके पे पकड़ नहीं थी, किसी एक सेक्शन या किसी एक क्षेत्र पर पकड़ नहीं थी, गांधी जी की पूरे देश में जो है मास अपील थी और अलग अलग तबके के जो लोग हैं उनके साथ में जुड़े हुए थे और इसीलिए इतने सारे अलग अलग नामों से उनको जाना जाता है। अगर आप हिंदुस्तानी किसानों की बात कर लें और किसान cutting across the caste line, community line and regional line, ऊपर से लेकर नीचे तक, नॉर्थ से लेकर साउथ तक, ईस्ट से लेकर वेस्ट तक, हर जगह जो इंडियन पीजेंट्स की बात अगर आप कर लें, उनके लिए गांधी जी एक मसीहा की तरह थे, एक सेवियर की तरह थे। और इनका मानना यह था कि जो हाई टैक्सेस वगैरह का पूरा सिस्टम है जिससे इनका शोषण हुआ चला जा रहा है, या फिर जो एक ऑपरेसिव ऑफिशियल्स हैं, ऐसे आपके अधिकारी हैं जो इनका शोषण करते हैं, इनके इनके खिलाफ इनका रिप्रेशन वगैरह करते हैं, इनका दमन करते हैं, इन सब लोगों से बचाने की गांधी जी जो है इन सबसे बचाने के लिए अवतरित हुए, इन सबसे बचाने के लिए आए। तो अब बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, यहां पर गांधी जी को एक लीडर के तौर पर नहीं देखा जा रहा। आपको एक उम्मीद रहती है अपने लीडर से कि यार हमारा बंदा है, चुनकर आया है तो ये करेगा वो करेगा, मगर यहां पर गांधी जी लीडर नहीं है, यहां पर गांधी जी एक मसीहा है, एक सेवियर है। बहुत इंपॉर्टेंट डिस्टिंक्शन है, इसको समझना पड़ेगा। दूसरे लीडर लीडर है, गांधी जी लीडर नहीं है, गांधी जी एक मसीहा बन गए, गांधी जी एक सेवियर बन गए। तो एक सेवियर जो, एक ऐसा सेवियर जो हम किसानों को हाई टैक्सेस वगैरह से भी बचाएगा और ऑपरेसिव ऑफिशियल्स वगैरह से भी बचाएगा, हमारी डिग्निटी जो है और हमारी जो ऑटोनॉमी है हमारी जिंदगी में वापस लाएगा। हम जो गुलामों जैसी जिंदगी काट रहे हैं कि हम अपने मन से अपना अनाज तक नहीं बो सकते, अपने मन मर्जी से जो है खा नहीं सकते, अपने मन मर्जी से जो है कुछ नहीं कर सकते, एक तो इन चीजों को रोका जाएगा और हमारी जो एक इज्जत जो है, उस हमारी जो डिग्निटी है, हमारा जो एक सम्मान है, इसको फिर से गांधी जी जो है वापस लेकर आएंगे, जिसको अंग्रेजों ने अपने बूटों के तले कुचल कर रख दिया है। इस चीज को जो है गांधी जी फिर से रिस्टोर करेंगे। एक ये इंपॉर्टेंट बात थी जिसके कारण आ, किसानों में इनकी बहुत मास अपील थी। His appeal among poor in particular peasant was also due to his ascetic lifestyle and shrewd use of symbols like dhoti and charkha. अब ये जो आपका मसीहा के तौर पर अपीयर होने वाली बात है, इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीजन ये भी था कि गांधी जी की जो लाइफस्टाइल थी वो उन्हीं के जैसी थी जिस तरीके से आपके किसान वगैरह रहते थे। एसेटिक लाइफस्टाइल यानी एक संतों जैसी जिंदगी है ना, आपका कोई मटेरियल के साथ में कोई आपका मोह है ना, आप मतलब कोई वेल्थ वगैरह इकट्ठी करके बैठे हो ना, ऐसी बात है कि आप गरीबों की बात करते हो और महल में रह रहे हो ना, ऐसी बात है कि आप आ, आ, आपका जमीन पर चलने वाले शोषित मजदूरों की बात करते हो और मर्सिडीज में घूम रहे हो, ऐसी बात नहीं है। गांधी जी अगर गरीब की बात कर रहे हैं तो गरीब की कुटिया जैसी कुटिया में ही रहते हैं, एसी में नहीं सोते थे, जमीन पर सोते थे, मखमल में नहीं को नहीं ओढ़ते थे, खद्दर को ओढ़ा करते थे। एक तो ये जो एसेटिक लाइफस्टाइल थी, एक सन्यासियों जैसा जीवन जी रहे थे, सब कुछ छोड़ दिया है, इस लेवल तक रेनंसिएशन कर दिया है कि जब तक मेरे देश के गरीब के तन पर इतना कपड़ा नहीं है कि वो अपना पूरा शरीर ढक सके, तब तक मैं भी नंगा रहूंगा, मैं भी सिर्फ एक कपड़ा अपने शरीर पर डालूंगा, इसके अलावा मैं भी अब ऐसे ही घूमूंगा। मैं जिस तरीके से मेरे देश का सबसे गरीब से गरीब आदमी रह रहा है कि शरीर पर इतना कपड़ा भी नहीं है कि पूरा तन ढका जा सके, अगर उसकी यह हालत है और मैं ये बोल रहा हूं कि मैं उसका लीडर हूं, तो फिर मैं भी अब ऐसे ही घूमूंगा, इसी तरीके से अपने आप को रखूंगा, अपना पूरा जो तन है ऐसे ही खुला रखूंगा और मैं भी ऐसे ऐसे ही कपड़ा पहनूंगा जिससे पूरा तन नहीं ढका जा सकता। इस लेवल तक अगर आपने जो है अपने आप को लोगों के साथ में जोड़ दिया है, इस तरीके से आपने जो सिंबल्स का इस्तेमाल किया है, एक तो ये संतों ऐसी जिंदगी हो गई और दूसरा ये धोती पहनना या फिर जो चरखा चलाना, इस तरीके के सिंबल्स जो इस्तेमाल करते थे, इनका जो चालाकी से आप इस्तेमाल कर रहे हैं, श्रीउड इस्तेमाल, श्रीउड का वैसे कायदे से मतलब चालाकी से इस्तेमाल करना ही होता है, मगर यहां पर क्योंकि एनसीईआरटी में ये शब्द यूज किया गया तो मैंने यहां पर लिखा है, मगर इसको श्रीउड वर्ड की जगह ज्यादा बेटर यह रहेगा कि लोगों के साथ में इतना जुड़ाव महसूस करना कि अगर आपको दर्द हो रहा है तो मैं सिर्फ ये नहीं है कि मैं दर्द में आपके साथ हूं, अब अगर आपको दर्द हो रहा है तो मैं वो दर्द महसूस करूंगा अपने अंदर। इस लेवल तक लोगों के साथ में जो जुड़ने का कमिटमेंट था, उसके कारण धोती और चरखा जैसे सिंबल्स के साथ में अपनी जिंदगी जोड़ लेना और एकदम संतों जैसा जीवन जीना और उसके बाद फिर गरीबों की और मजदूरों की बात करना, गरीबी जीने के बाद में मजदूरों की और गरीबों की बात करना, इस चीज ने लोगों को गांधी जी के साथ में जबरदस्त तरीके से जो है जोड़ा था। चलें जी, और यही वजह है कि इतने सारे अलग अलग नाम और पूरे अलग अलग समाज, तब तबके, संप्रदाय और उन सब में गांधी जी की इतनी ज्यादा जो है मास अपील और इतना ज्यादा जो है पकड़ और सपोर्ट आपको देखने के लिए मिलता है। कई बार तो यह हालत आ जाती थी कि गांधी जी कहीं अगर जाते थे तो वहां पर र्यूमर्स वगैरह जो है वो फैल जाते थे उनकी मिराकुलस पावर्स को लेकर। ये संत हैं, ये महात्मा हैं, ये बातें तो फैल ही रही थी, मगर कई बार अब ये स्थिति आ जाती थी कि कहीं पर जाते थे और लोग बाग अगर सुनने आ रहे हैं, कहीं पर अगर पता है कि गांधी जी आने वाले हैं, तो लोग पहले से वहां पर कई सारी तरीके की अफवाहें उड़ने लगती थी उनकी मिराकुलस, उनकी जादुई या उनकी मायावी ताकतों को लेकर। इस तरीके की अफवाहें उड़ने लगती थी। आगे इनको अभी और थोड़ा सा देखेंगे। कई जगहों पर यह बात फैलाई जाने लगती थी या फिर ये अफवाहें उड़ जाती थी कि इनको जो है राजा के द्वारा, और राजा से मतलब अंग्रेज राजा की बात हो रही है, किंग जॉर्ज जो आपका इंग्लैंड में बैठा हुआ है, राजा के द्वारा जो है ग्रीवियंसेस वगैरह, आपकी जो फार्मर्स की ग्रीवियंसेस हैं, जो शिकायतें हैं, उनका निर्वाण कर, उनका निवारण करने के लिए, उनका निपटारा करने के लिए भेजा गया है। कई जगहों पर यह अफवाहें उड़ जाती थी इनके पास में जो आपके लोकल ऑफिशियल्स हैं उनको ओवर रूल करने की पावर है। कई जगहों पर यह लोग क्लेम करने लगते थे कि इनकी जो पावर है अंग्रेज राजा से ज्यादा सुपीरियर है और अब इनके आने के साथ में कॉलोनियल रूलर जो है उसको हमारा जिला छोड़ के भागना पड़ेगा, वो हमारा दमन और शोषण नहीं कर पाएगा। इस तरीके की अफवाहें वगैरह जो हैं काफी ज्यादा उड़ाई जाने लगी थी। काफी ज्यादा जैसे जैसे गांधी जी की अपील बढ़ी, जैसे जैसे गांधी जी कहीं जा रहे हैं, इस तरीके के र्यूमर्स, इस तरीके की अफवाहें खूब फैली। इसके बाद में कई जगहों पर ये र्यूमर्स या इस तरीके की कहानियां भी फैलने लगी कि हर वो व्यक्ति जो गांधी जी का विरोध कर रहा है उसको उसके नतीजे भुगतना पड़ रहे हैं, उसके साथ में कुछ ना कुछ अप्रिय घटनाएं हो रही हैं, उसके उसके उस, उसके ऊपर जो है आपका दैवी आपदाएं आ रही हैं। जैसे ही वो गांधी जी के विरोध में जाता है उसके खिलाफ में कुछ ना कुछ दैवी आपदाएं आने लगती हैं। अब इस तरीके के जो र्यूमर्स वगैरह थे ये बड़े इंटरेस्टिंग भी हैं, बड़े फनी भी हैं, मगर फिर ये वही बात बताते हैं कि लोगों का इमोशनल कनेक्ट कितना ज्यादा था गांधी जी के साथ में। इस तरीके के कुछ र्यूमर्स वगैरह को हम लोग देखेंगे और उसे समझने की कोशिश करेंगे कि गांधी जी ने लोगों की नब्ज को किस तरह से पकड़ा था और लोग किस हद तक इमोशनली जो है गांधी जी के साथ में अटैच महसूस करते थे। तो जो नेक्स्ट अपना टॉपिक रहेगा इसमें अपन लोग उन सारे र्यूमर्स की बात करने वाले हैं जो गांधी जी के अराइवल के साथ में कई जगहों पर जुड़ जाते थे, जिसमें ये बातें तक फैलाई जा रही थी कि अगर आप गांधी जी का विरोध करोगे तो गांधी जी का विरोध करने पर आपके साथ में दैवी आपदाएं आएंगी, आपके साथ में बुरा होगा। इस तरीके के क्या र्यूमर्स वगैरह रिपोर्ट हुए थे उस टाइम पीरियड पर, थोड़ा सा उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। तो अब हम लोग कुछ जो र्यूमर्स वगैरह उस वक्त में स्प्रेड हो रहे थे, जिनमें से कुछ को लोकल वहाँ के जो न्यूज़पेपर थे यूनाइटेड प्रोविंस के, जिसको आज का उत्तर प्रदेश कहा जाता है, उन र्यूमर्स वगैरह को हम लोग देखेंगे। र्यूमर्स वगैरह तो काफ़ी सारे फैल रहे थे, काफ़ी सारी तरीके की अफवाहें उड़ रही थी, मगर कुछ अफवाहें जो हैं वो प्रोमिनेंटली ज़्यादा पकड़ लेती हैं और ज़्यादा मतलब वो उनको पॉपुलैरिटी मिल जाती है, तो उनके बारे में लोग ज़्यादा बातचीत करते हैं। तो इस तरीके के जो र्यूमर्स काफ़ी ज़्यादा गांधी जी से रिलेटेड फैलाए जा रहे थे या फैल रहे थे उस टाइम पीरियड में, उनमें से कुछ जो हैं वहाँ उत्तर प्रदेश या यूनाइटेड प्रोविंस की जो लोकल न्यूज़पेपर्स वगैरह थे उनमें काफ़ी रिपोर्ट हुए थे। उनमें से कुछ हम लोग जो हैं र्यूमर्स वगैरह को देखने वाले हैं हम लोग। उससे फिर हमको यही बात समझ में आएगी कि गांधी जी की जो मास अपील है वो किस एक्सटेंट तक लोगों में पकड़ बना चुकी थी। ये र्यूमर्स भी बेसिकली उसी बात का एक प्रमाण है। तो बस्ती करके एक जगह पड़ती है, अब ये एक पूरी की पूरी एक न्यूज छपी हुई है तो उसका एक अंश दिया हुआ है, उसको मैं आप लोगों के सामने पढ़ के डिस्कस कर रहा हूं।
Sikandar Sahu from a village in Basti said on 15 February that he would believe in the Mahatma in Mahatma ji uh, when the kadha boiling pan pan full of sugarcane juice in his karkhana where uh, gud was produced split into two. Immediately the kadha actually split into uh, two from the middle. यानी कि अब ये एक र्यूमर छापा है यूनाइटेड प्रोविंस के एक लोकल न्यूज़पेपर में, जो आज का उत्तर प्रदेश है उसके उस वक्त के किसी लोकल न्यूज़पेपर में खबर छपी है कि एक बस्ती करके जगह पड़ती है, वहां पर एक गांव है, उसमें कोई बंदा था जिसका नाम था सिकंदर साहू। अब वो ये बोलता है कि मैं महात्मा जी में तब बिलीव करूंगा जब मेरा ये जो बड़ा सा कढ़ा है, ये जो यानी कि एक बहुत बड़ी सी आपकी कढ़ाई है जिसमें अब आ, मेरा ये जो गन्ने का रस है इसको उबाल रहा हूं और इससे गुड़ वगैरह बना रहा हूं, अगर ये दो हिस्सों में टूट जाए तो इमीडिएटली इसके बीच में से दो हिस्से हो गए या दो टुकड़े हो गए। अब ये अफवाह जो है बहुत उड़ी और लोगों में खूब जो है इसको फैलाया गया, तो अल्टीमेटली ये हालत आ गई कि जो आपका लोकल न्यूज़पेपर है वो इस तरीके की अफवाहें छाप रहा है। दूसरी अफवाह देखते हैं। A cultivator in Azamgarh said that he would believe in Mahatma Ji, Mahatma Ji's authenticity if shisham sprouted in his field plant, uh, is on his field planted with wheat. Next day all the wheat in that field became shisham. यानी कि यहां पर एक कल्टीवेटर आजमगढ़ में, एक आजमगढ़ में आपका जो किसान है वो ये बोल रहा है कि मैं गांधी जी में तब भरोसा करूंगा जब मेरी वो वो खेत जिसमें मैंने गेहूं बोया है उसमें कल शीशम निकल कर आ जाए, उसमें कल जो है शीशम वगैरह वहां पर निकलना शुरू हो जाए। Next day all the wheat in the field became shisham. तो अगले दिन जितना भी वहां पर आपका वीट वगैरह लगा हुआ था वो सारा का सारा शीशम बन गया। अब ऑब्वियस सी बात है ऐसा कुछ हुआ नहीं होगा, मगर इस तरीके की अफवाहें उड़ाई जा रही हैं और अब ये अफवाह कितनी पावरफुल हो गई होगी कि आपको लोकल न्यूज़पेपर में उसकी खबरें छापी जा रही हैं, इससे समझ में आ रहा है। फिर वही बात कि गांधी जी की मास अपील कितने भयानक लेवल तक फैल गई थी, कितने बड़े लेवल तक जो है फैल गई थी, ये बात यहां पर समझ में आ रही है कि ऐसी अफवाहें भी जो है लोग बिलीव कर रहे हैं जिसके ऊपर जनरली आदमी बिलीव नहीं करेगा। कि एक आदमी बोल रहा है गांधी जी पर तब भरोसा करूंगा जब ये जो मेरा बड़ा सा कड़ाहा है जिसमें मैं अपना ये गन्ने का रस जो है इसको उबाल के गुड़ बना रहा हूं, ये बीच में से दो हिस्सों में टूट जाए। वो टूट गया, लोगों ने भरोसा कर लिया, ये अफवाह इतनी फैली कि लोग वाकई में जो है इस पर भरोसा करने लगे और कई लोग इन इस पे इन अफवाहों पर भरोसा करने के कारण गांधी जी को जो है महात्मा की तरह वेनिरेट करने लगे। एक बोल रहा तब भरोसा करूंगा जब मेरे खेत में जो ये गेहूं लगाया हुआ है सबका सब शीशम बन जाए। अब ऑब्वियसली बात है ऐसा कुछ हुआ नहीं, मगर हो सकता है उस बंदे ने शीशम ही लगाया हो और उसके बाद में अफवाह उड़ा दी हो, भगवान जाने क्या हकीकत थी, मगर लोगों के बीच में इस अफवाह ने भी इतना जोर पकड़ा कि काफी सारे लोगों ने इस कारण भी जो है बिलीव करना शुरू कर दिया। तो इस तरीके से ये जो आपकी रूमर्स फैलाए जा रहे हैं और अगर इन पर भी लोग बिलीव कर रहे हैं, इस लेवल तक ये अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि न्यूज़पेपर तक में रिपोर्ट हो रही हैं, तो इससे फिर वही बात समझ में आती है कि गांधी जी की अपील तो थी और उस अपील को फैलाने में कई सारे फैक्टर्स कंट्रीब्यूट करते थे। अगर किसी व्यक्ति के बारे में इस तरीके के रूमर्स उड़ाए जा रहे हैं तो इससे एक बात क्लियर है कि उसके बारे में बातें हो रही हैं, बातें हो रही हैं मतलब यह कि वो फेमस है, और फेमस है यानी कि उसकी कुछ ना कुछ तो अपील है। ये बात अपने को यहां से समझ में आती है। और देखते हैं, There were rumors that those who opposed Mahatma Gandhi invariably met with some tragedy. अब जैसे इसके पहले वाले रूमर्स में तो गांधी जी को इस तरह से दिखाया जाता था कि कोई कि कोई मिराकुलस इंसान है, कोई बहुत बड़े संत महात्मा है और आप बिलीव नहीं करोगे तो आपके साथ इस तरीके से कुछ गलत हो जाएगा। इसी तरीके के कुछ रूमर्स ऐसे भी फैलाए गए कि भाई अगर Mahatma Gandhi का विरोध करोगे तो आपके खिलाफ बुरा होगा, आपके साथ में कुछ बुरा होगा, कोई करेगा नहीं मगर आपके साथ में दैवी आपदा आएगी और आपके साथ में कुछ ना कुछ बुरा हो जाएगा। इसके भी कुछ रूमर्स वगैरह फैलाए गए थे, उस पर भी बात कर लेते हैं। A gentleman from Gorakhpur city questioned the need to ply the charkha. His house caught fire. यानी कि गांधी जी जो चरखा चरखा बोल रहे हैं कि चरखा चलाओ, ये करो वो करो, तो यार क्या जरूरत है चरखा चलाने की। गोरखपुर का एक आदमी है, उसने इस तरीके से जो है गांधी जी के जो चरखा चलाने का ये पूरा मोमेंट है या जो ये संदेश देना है, इसके ऊपर सवाल उठाए। अगले दिन उसके घर में आग लग गई या उसके घर ने आग पकड़ ली, हो सकता है शायद लग भी गई हो, इसका कुछ कारण भी रहा हो, या हो सकता है ना भी लगी हो, मगर इस तरीके का रूमर रूमर उड़ाया गया और लोगों ने इस पर भरोसा किया, इस लेवल तक भरोसा किया कि बाकायदा इसको रिपोर्ट किया गया, अखबारों में छपा है। उसके बाद में in April 1921 some people were gambling in a village of Uttar Pradesh. Someone told them to stop. Only one for amongst the group refused to stop and abused Gandhiji. The next day his goat was bitten by four of his own dog. अब अप्रैल 1921 में एक ही अफवाह उड़ी और इसको भी फिर रिपोर्ट किया गया कि भैया कुछ लोग जो हैं वो एक गांव में उत्तर प्रदेश में बैठकर गैम्बलिंग वगैरह कर रहे थे, यानी कि जुआ वगैरह खेल रहे थे। अब किसी व्यक्ति ने उनको रोका या उस किसी व्यक्ति ने उनको बोला कि भैया रुक जाओ। अब वो जो ग्रुप था जिसमें लोग जुआ खेल रहे थे, बाकी सब तो मान गए, उनमें से एक व्यक्ति जो है वो नहीं माना। उसने बोला कि नहीं मैं तो खेलूंगा, और उसने गांधी जी के खिलाफ अपशब्दों का इस्तेमाल किया, उसने गांधी जी को गाली दी या फिर जो भी है बुरा भला कहा। अगले दिन यह हुआ कि उसकी जो गोट्स थी, उसकी जो आपकी बकरियां थी, उनको कुत्ते ने काट लिया और उनके खुद के कुत्ते ने काट लिया जिसको उन्होंने आपका वहां पे उन बकरियों की रखवाली के लिए रखा था। तो इस तरीके की अफवाहें जो है खूब फैलाई गई कि गांधी जी के विरोध में जाओगे तो आपकी बकरी को आपका कुत्ता काट खाएगा जिसको आपने उसकी निगरानी के लिए रखा हुआ है। तो इस तरीके की जो अफवाहें हैं काफी ज्यादा उड़ाई गई, इतना इन्होंने जोर पकड़ा कि इनको भी न्यूज़पेपर में छापा गया। इसी से जुड़ी हुई एक और, in a village village in Gorakhpur the peasant resolved to give up drinking liquor. आप गोरखपुर के के गांव में आपके जो किसान थे उन्होंने कसम खाई या प्रण लिया कि हम लोग शराब या मदिरा का, पाल, का सेवन नहीं करेंगे। One person did not keep his promise. अब एक व्यक्ति जिसने ये प्रण लिया था उसने अपने इस प्रण को नहीं निभाया और उसने अपना प्रण तोड़ दिया। As soon as he started for, uh, started for the liquor shop, brick bats started to rain in, in his path. अब जैसे ही वो व्यक्ति शराब या मदिरा की दुकान की तरफ बढ़ता है, वैसे ही उसके सामने जो है ईंटों की या ईंटों के टुकड़ों की बरसात होना जो है वो शुरू हो जाती है। When he spoke the name of Gandhi ji, the brick bats, uh, brick, brick bats stopped flying. यानी कि जैसे ही उसने गांधी जी का नाम लिया वैसे ईंटों की जो बारिश हो रही थी वो रुक गई। फिर से अब ये र्यूमर है, इस तरीके की कोई चीज नहीं हुई होगी कि आपने प्रण तोड़ दिया तो फिर उसके बाद में ईंटों की बारिश होने लगी और गांधी जी का नाम लिया तो फिर उसके बाद वो रुक गई। मगर ये र्यूमर फैला, इसके ऊपर लोगों ने भरोसा किया और इतना भरोसा किया कि इसको रिपोर्ट किया गया है, ऑफिशियल मीडिया वगैरह में ये चीज आई है, तो ये फिर वो बात बताता है कि लोगों के बीच में गांधी जी का सपोर्ट तो था, लोगों के बीच में गांधी जी की अपील तो थी, और इतनी अपील थी कि उनके बारे में बातें हो रही थी, बातों से बातें बन रही थी, बातों से अफवाहें बन रही थी, अफवाहें फैल रही थी, उड़ रही थी, कुछ भी हो मगर इससे गांधी जी की पॉपुलैरिटी में जो है चार चांद लग रहे थे, गांधी जी के फेवर में लोग जुड़ रहे थे। अब वो लोग जो ईश्वर से डरते हैं, भरोसा करते हैं, जो शराब वराब छोड़ नहीं पा रहे हैं, उनके लिए ये वाली अफवाह काम कर जाएगी। वो लोग जो गैम्बलिंग कर रहे हैं उनको इस बात से डरा सकते हो कि तुम्हारी बकरी को कुत्ता काट खाएगा अगर गांधी जी के खिलाफ कुछ बोला या उनकी बात नहीं मानी। वो लोग जो उनकी अथॉरिटी को, चरखा वगैरह की बात की अथॉरिटी को मतलब चैलेंज कर रहे हैं, उनको आप डरा सकते हो या फिर उनके मन में डर बैठाया जा सकता है कि घर में आग लग जाएगी। इस तरीके की चीजें जो है, इस सबसे हुआ ही है कि कुल मिला के आपकी जो मास अपील है वो फैलती चली गई, फैलती चली गई, फैलती चली गई, लोग जो है जुड़ते चले गए, चाहे किसी भी वजह से जुड़ रहे हो, संत मान के जुड़ रहे हो, महात्मा मान के जुड़ रहे हो, मसीहा मानकर जुड़ रहे हो, लीडर मानकर जुड़ रहे हो, या फिर आप इस तरीके का व्यक्ति की जिसके खिलाफ गए तो गैया को कुत्ता काट खाएगा, घर में आग लग जाएगी, ईंटों की बरसात हो जाएगी, इस डर से जुड़ रहे हो मगर जुड़ रहे हैं, कुछ भी वजह से जुड़ रहे हो मगर जुड़ते चले गए। नतीजा यह हुआ लाखों करोड़ों लोग गांधी जी के नाम पर, गांधी जी की एक आवाज पर मूवमेंट में आते चले गए, मूवमेंट में जुड़ते चले गए और अंग्रेजों के पूरे के पूरे जो आपके अंपायर की नींव जो है उसको हिलाकर रख दी। 1857 में भी इतना बड़ा मास कंट्रीब्यूशन आपको देखने को नहीं मिला था, इतने बड़े लेवल पर मास पार्टिसिपेशन नहीं हुआ था जितने लेवल पर गांधी जी की एक आवाज पर जो है लोग आके खड़े हो गए। और मजे की बात यह, 1857 में तो रिवोल्ट हुई थी, लड़ाई हुई थी, आपने हिंसा करी थी, प्रतिहिंसा हुई थी। यहां पर सामने वाला यह बोल रहा है कि मुझे मार भी दोगे, मुझे जान से भी मार दोगे, खत्म भी कर दोगे, हिंसा तो नहीं करूंगा, मैं पलट कर वार नहीं करूंगा, मैं तुम्हारे अंतर मन को बदल दूंगा, मैं तुम्हारे हृदय में परिवर्तन कर दूंगा, बट मैं तुम्हारे ऊपर हाथ नहीं उठाऊंगा। ये एक बहुत बड़ा और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है। मैं हिंसा से तुम्हें जीतूंगा, मैं हिंसा से तुम्हें हराऊंगा। This was one of the most important and मतलब इसको इस तरह से बोलना चाहिए कि लोगों के तसव्वुर में नहीं था, ये एक इस तरह एक चमत्कारी विचार के तौर पर निकल कर आया, ये इस तरीके का एक out of the box thinking के तौर पर निकल कर आया जिसका किसी के पास में कोई जवाब नहीं था, ना अंग्रेजों में ना उनके विरोधियों में, कि आप सामने वाला ना गाली बक रहा है, ना सामने वाला मार रहा है, ना सामने वाला हिंसा कर रहा है, ना वो किसी तरह का प्रतिकार कर रहा है, वो मुस्कुरा के बोल रहा है मार दो मुझे, ज्यादा ज्यादा यही कर सकते हो, मार दोगे मार दो मुझे, पर मैं तुम्हारी बात नहीं मानूंगा, मैं तुम्हें बदलूंगा। अब इसका आप क्या जवाब दे दोगे? इस तरीके की जो टेक्निक्स अपनाई गई इन्होंने गांधी जी को बाकी सबसे अलग और बाकी सबसे बहुत आगे जो है आपके पूरे के पूरे नेशनल मूवमेंट में लाकर खड़ा कर दी। अगर आप कास्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो गांधी जी कास्ट के बेसिस पर देखा जाए तो एक मर्चेंट थे, और अगर आप प्रोफेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि क्या व्यापार करते थे, किस तरीके के चीजों से अपना जीविकोपार्जन कर रहे थे, अगर आप प्रोफेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वो एक वकील थे, वो एक लॉयर थे। मगर जो सिंपल लाइफस्टाइल अपनी अपनाई, जो संतों जैसी जिंदगी उन्होंने जी, और जो हाथ से काम करने को और सेल्फ रिलायंस को, आत्मशक्ति के ऊपर जो उन्होंने एम्फेसिस दिया है, इसके कारण लेबरिंग क्लास हो, पीजेंट्स हो, सबके बीच में वो, सबके बीच में उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ी। वो ना सिर्फ उनके साथ में एम्फेसाइज कर पाए, ना वो अपने आप को उनके साथ में जोड़ पाए और उनके साथ में उनकी जो परेशानियां उनको महसूस कर पाए, मगर जो साथ में लेबरिंग क्लास थी, जो पुअर थे, जो आपके दबे कुचले थे और जो शोषित वर्गों के लोग थे वो भी जो है इन टर्न गांधी जी के साथ में अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस कर पाए। एक होता है कि आप किसी लीडर को फॉलो करते हो, एक होता है कि आप उसके साथ में जुड़ाव महसूस करते हो, एक होता है कि हाँ ये हमारे नेता हैं, और एक ही हमारे हमारे घर के सदस्य जैसे हो गए। दोनों में बहुत फर्क हो जाता है। गांधी जी ने जिस लेवल पर जो है जो चीजें करी थी उसके कारण ना सिर्फ वो लोगों के साथ में ये बोलते थे कि मैं आपका नेता हूं, वो उनके साथ में जुड़ गए थे, वो उनके साथ में एक ऐसा जुड़ाव, ऐसी आत्मीयता महसूस करते थे जो किसी और को जो, जो जिस लेवल तक की आत्मीयता कोई और लीडर जो है इस तरह से नहीं कनेक्ट कर पा रहा था। इस तरीके का कनेक्ट किसी और के साथ, किसी और का आपको जनता के साथ में नहीं दिखता। इन टर्न अगर आप देखोगे इन्हीं सारी चीजों के कारण कि सिंपल लाइफस्टाइल है, अपने लिए कुछ नहीं किया, बड़े घर में नहीं रहते, बड़े गाड़ी से नहीं चलते, थर्ड क्लास में ट्रैवल करते हैं, जैसा गरीबों की तरह खाते हैं, गरीबों की तरह जीते हैं, फकीरों जैसी जिंदगी है, संत इंसान बन गए, संत इंसान है, इस तरीके का उनका जो लाइफस्टाइल है इसके कारण लोग भी जो हैं इनके कुछ सिर्फ एक लीडर के तौर पर नहीं जो देखते थे जो उनका नेता है या फिर जो उनको लीड कर रहा है, जो उनका, मगर एक मसीहा के तौर पर देखने लगे, उनके साथ में जुड़ते चले गए, उनके साथ में अपने आप को कनेक्ट महसूस करने लगे, गांधी जी को अपने घर के परिवार के सदस्य या फिर एक बड़े के तौर पर देखने लगे। ये एक वजह थी कि गांधी जी जो हैं बाकी सारे पॉलिटिशियन से अलग आके खड़े हुए, क्योंकि बाकी सारे लोग जो हैं सिर्फ उनके साथ में बातें करते थे, मगर उन अपीयरेंस की बात हो, लाइफस्टाइल की बात हो, कंडक्ट की बात हो, कल्चर की बात हो, हर चीज में अलग थे। गांधी जी इस तरीके से उनमें मिले हुए थे, गांधी जी जनता के बीच में इस तरह से मिले हुए थे जैसे पानी में शक्कर या नमक को घोल दिया जाता है, वो दिखता नहीं है, मगर अगर शक्कर घोली गई तो उसकी मिठास महसूस होती है, नमक घोला गया तो उसकी नमकीनियत महसूस होती है। तो गांधी जी और लोग पानी और शक्कर की तरह या पानी और नमक की तरह जुड़ गए थे, इस तरह से आपस में मिल गए थे कि उन दोनों को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता था और वो एक दूसरे के साथ में कोरिलेट कर पा रहे थे, और इसी कारण ये बॉन्डिंग बहुत ज्यादा बढ़ती चली गई। और जो अपील आपको गांधी जी के साथ में देखने को मिली वो किसी और लीडर के साथ में आपको देखने को नहीं मिली। आगे बढ़ते हैं तो अनडाउटेडली Mahatma Gandhi की जो मास अपील थी वो अपने आप में जेन्युइन थी, और इस तरीके की अपील, इस तरीके का सपोर्ट, इस तरीके का पागलपन, इस तरीके का क्रेज इंडियन पॉलिटिक्स में इसके पहले किसी और लीडर के लिए नहीं देखा गया था। मगर साथ ही साथ अब ये जो ये जो सारी की सारी सक्सेस थी, इससे ये नहीं हुआ कि गांधी जी ने अपने लिए कुछ कर लिया हो या गांधी जी सिर्फ इस लीडरशिप के बेसिस पर सबका जो है मास लीडर बनकर निकल कर आ गए और हर जगह लीड कर रहे हो। इस पर्टिकुलर सक्सेस का इस्तेमाल जो है गांधी जी ने बाकायदा इंडियन नेशनलिज्म को बढ़ाने में, इंडियन नेशनलिज्म का दायरा और इंडियन नेशनलिज्म का सपोर्ट बढ़ाने में भी किया, और केयरफुली अपना पूरा का पूरा जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको भी वो बढ़ाते चले गए, जिसने इंटर्न आपका जो मास अपील है और जो आपका ब्रॉड बेस है उसको बढ़ाने में और ज्यादा मदद करी है। तो ये जो लाइन यहां पे लिखी गई है कि his successes in broadening the basis of nationalism was based on careful organisation, उनकी खुद की अपील जो बढ़ती चली जा रही थी वो बढ़ती चली जा ही रही थी, मगर साथ ही साथ उन्होंने अपनी मास अपील वगैरह से इतर इंडियन नेशनलिज्म को बढ़ाने में भी जो है इसका इस्तेमाल किया है। उन्होंने अपना कोई लोकल, अपना जो पर्सनल है इससे कोई फायदा नहीं उठाया। उनकी अगर अपील बढ़ी, उनका अगर लोगों के बीच में सम्मान बढ़ा, लोगों के बीच में सपोर्ट बढ़ा, तो इसकी मदद से उन्होंने हिंदुस्तानी राष्ट्रवाद को लोगों तक बढ़ाने में बहुत ज्यादा जो है इसका इस्तेमाल किया और इसके लिए बाकायदा एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बना के खड़ा किया गया था। किस तरीके से?
सबसे पहले तो कांग्रेस के जो ब्रांचेस हैं वो छोटे से छोटे गली तबके और आपके जो कूचे हैं और आपके छोटे छोटे गांव हैं जहां तक पहुंचा नहीं जा सकता, जहां तक पहुंचना मुश्किल है, ऐसी ऐसी जगहों पर भी जो है कांग्रेस की उन्होंने ब्रांचेस वगैरह खुलवाई। दूसरा, उन्होंने कांग्रेस की अगर सदस्यता लेनी है तो आप छह आना या चार आना देकर जो है कांग्रेस की सदस्यता ले सकते हो। इस लेवल तक आपने कांग्रेस की मेंबरशिप को जो है सस्ता कर दिया कि कोई भी जो है अब कांग्रेसमैन बन सकता है, कोई भी जो है कांग्रेस में आकर जुड़ सकता है। इसके बाद में जो प्रिंसली स्टेट्स वगैरह थे वहां पर उन्होंने प्रजामंडलों की स्थापना करवाई ताकि वहां जो प्रिंसली स्टेट्स वगैरह हैं वहां के लोगों के बीच में राष्ट्रवाद को का बढ़ावा दिया जा सके, राजपूताने में यह बात फैलाई जा सके, निजाम के जो इलाके हैं वहां पर, कश्मीर के इलाकों में, बाकी जो आपके भोपाल का जो प्रिंसली स्टेट था वहां पर और बाकी जगहों पर यह बात फैलाई जा सके कि हम सब लोग एक ही देश के वासी हैं। आपकी पहली लॉयल्टी अब आपके राजा के साथ नहीं, आपके देश के साथ, आपकी जमीन के साथ, आपकी मिट्टी के साथ है। यह जमीन जिसका अनाज आपके शरीर में खून बनकर दौड़ रहा है, पहली वफादारी इस मां के साथ में, इस भारत मां के साथ में, बाकी इसके बाद में कोई और चीज आती है। इस पर्टिकुलर नेशनलिस्ट क्रीड को फैलाने के लिए, लोगों के दिमाग में इस बात को प्रिंसली स्टेट्स में पहुंचाने के लिए प्रजामंडल की स्थापना की गई। तो दो लेवल पर केयरफुल ऑर्गेनाइजेशन कर कर आपने अपनी पर्सनल अब जो मास अपील है उसका भी इस्तेमाल किया और इन ऑर्गेनाइजेशंस के कारण भी आपकी मास अपील जो है बढ़ती चली गई। एक तो आपने यह किया कि आपने कांग्रेस की ब्रांचेस वगैरह हिंदुस्तान के ऐसे ऐसे इलाकों में खोली जहां पर लोग सोच नहीं सकते थे कि कांग्रेस पहुंच सकती है। सदस्यता आपने छह आने कर दी या चार आने कर दी या दो आने कर दी, तो जो गरीब से गरीब आदमी है वो कांग्रेस के साथ में जुड़ रहा है। प्रिंसली स्टेट्स में आपने प्रजामंडल के नाम से जो है ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह खोली, एस्टैब्लिश करी, जिन्होंने वहां पर नेशनलिस्ट क्रीड को, नेशनलिज्म को और राष्ट्रवाद को जो है बहुत ज्यादा बढ़ावा दिया। और होते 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 ना सिर्फ कांग्रेस की अपील बढ़ती चली गई, गांधी जी की अपील बढ़ती चली गई, और ये मूवमेंट जो उन्होंने खड़ा किया उसको उस, आ, हर जगह से, चाहे वो प्रिंसली स्टेट हो चाहे वो आपका देश का कोई भी हिस्सा हो, हर जगह से आपको सपोर्ट मिला। पहले ये होता था कि कोई मूवमेंट खड़ा हुआ तो किसी क्षेत्र में खड़ा होगा और वहीं पर जो है सिमट कर रह जाएगा। अब अगर कोई मूवमेंट खड़ा होगा तो जैसे पेट्रोल में आपने चिंगारी दिखा दी है और आग चारों तरफ फैल जाएगी, उस तरीके से उस मोमेंट में लोग देश के हर हिस्से से आके खड़े हो जाएंगे और सपोर्ट करेंगे। ये एक चीज थी जिसके कारण गांधी जी जो है, ये इस पर्टिकुलर चीज के कारण हम लोग कह सकते हैं गांधी जी के सर आपको सेहरा सजाना पड़ेगा इंडियन नेशनलिज्म को हर गली कूचे तक लेकर जाने का, हिंदुस्तान के आखिरी तबके के आखिरी इंसान तक पहुंचाने का, हिंदुस्तानी राष्ट्रवाद को सेहरा गांधी जी के सर आपको सजाना पड़ेगा। साथ ही साथ गांधी जी ने एक चीज और करी, उन्होंने ये बोला कि जो नेशनलिस्ट मैसेज है, जो राष्ट्रवाद का मैसेज है, आप मदर टंग में दीजिए, आप किसी व्यक्ति से उसकी खुद की जो मातृभाषा है उसमें बात करिए, ना कि आप इंग्लिश में बात करिए जो कि आपके ऑपरेसर्स की, आपके रूलर्स की भाषा है। ये क्या बकवास चल रही है यहां पर कि आपका कोई भी लीडर आता है, ऐसे लोग जो पढ़े लिखे नहीं है, जो समझते नहीं अंग्रेजी, आप उनके सामने इंग्लिश में जो है भाषण मारकर चले जाते हो। गांधी जी ने इस चीज का बहुत ज्यादा विरोध किया और उसके बाद उन्होंने इंकरेज किया कि आप जिस क्षेत्र के हैं, जिस क्षेत्र की के लोगों को एड्रेस कर रहे हैं, उस क्षेत्र के लोगों को उनकी भाषा में एड्रेस किया जाए, उनकी खुद की जो मदर टंग है। पंजाब में हो पंजाबी में बोलो, अंग्रेजी में भाषण मत दो।
आपका अगर यूपी के इलाकों में हो तो हिंदुस्तानी भाषा में बोलो, उस वक्त हिंदी नहीं बोला जाता तो उसको हिंदुस्तानी बोला जाता था, तो हिंदुस्तानी में बात करो। बंगाल में हो तो बंगाली में बात करो, इंग्लिश में मत करो। साउथ में हो तो तम, आपका तमिलनाडु में तमिल में बोलो, आपका अगर आंध्र में हो तो आपका तेलुगु में बात करो, कर्नाटक में हो तो कन्नड़ में बोलो, इस तरीके से गुजरात में हो तो गुजराती में बोलो। तो गांधी जी ने एक बहुत इंपॉर्टेंट काम करवाया कि आप जो बात करनी है लोगों से, जो नेशनलिस्ट मैसेज आपको लोगों को देना है, ये आपने मदर टंग में देना है, उनकी खुद की भाषा में बात करवाइए। इसी तरीके से जो प्रोविंशियल कांग्रेस कमिटीज बनाई गई, जो प्रांतीय कांग्रेस कमिटीज वगैरह बनाई गई, इनको आपने लिंग्विस्टिक आधार पर बनाया, इनको आपने भाषाई आधार पर बनाया, ना कि अंग्रेजों ने उस वक्त आपकी जो आर्टिफिशियल बाउंड्रीज बना रखी थी उस आधार पर। होता क्या था, कांग्रेस की अपनी क्षेत्र की अपने अपने अलग अलग रीजन्स की प्रोविंशियल कांग्रेस कमिटीज हुआ करती थी। जैसे आज का अगर हमारा देश है तो हर एक स्टेट है, तो हर एक स्टेट में आपकी पॉलिटिकल पार्टी की अपनी एक, एक अपनी जो स्टेट की इकाई होती है, स्टेट की अपनी खुद की जो है कमिटीज वगैरह होती हैं। अगर आप कांग्रेस की बात कर लें और आप कोई स्टेट उठा लीजिए उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की आज की तारीख में भी अपनी जो है कमिटीज वगैरह बनी हुई है, वो प्रोविंशियल कमिटी है या स्टेट कमिटी, इसको आज की तारीख में स्टेट कमिटी बोला जाता है। बीजेपी की बात कर लें तो बीजेपी की भी स्टेट कमिटी है, यूपी की बात कर रहे हैं तो समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी, तो उनकी भी अपनी स्टेट कमिटीज बनी हुई है। उसी तरह से पूरा इंडिया में आजादी के पहले जो स्टेट्स को स्टेट ना बोल के प्रोविंसेस बोला जाता था, और प्रोविंसेस को अंग्रेजों ने अपने हिसाब से बनाया था, उसमें भाषा भाषा का ध्यान नहीं रखा गया था कि यहाँ पे लोग हिंदी बोलते हैं तो इसको हिंदी भाषियों का अपना एक अलग राज्य बना दिया या फिर अलग प्रांत या प्रोविंस बना दिया, यहाँ पे तमिल बोलते हैं तो तमिल का अलग बना दिया, ऐसा नहीं था। अंग्रेजों ने यह देखा था कि उनको शासन चलाने के हिसाब से ज्यादा बेटर क्या रहेगा, तो जो शासन चलाने के हिसाब से उनको ज्यादा बेटर लगा उस हिसाब से उन्होंने प्रोविंसेस वगैरह को बनाया और उसी के बेसिस पर सारा काम चलता था। तो जो स्टेट वगैरह थे या जो प्रोविंसेस थे, अंग्रेजों ने अपने हिसाब से बनाए थे, अपने एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस को ध्यान में रखा था। गांधी जी ने बोला कि हम लोग अब उसी स्टेट के बेसिस पर या उन्हीं प्रोविंसेस के बेसिस पर अपनी कमेटी नहीं बनाएंगे, हम लोग अपनी जो प्रोविंशियल कांग्रेस कमिटीज वगैरह बनाएंगे वो बनाएंगे भाषाई आधार पर कि किसी एक क्षेत्र में एक भाषा या फिर एक या दो भाषाएं बोलने वाले जो लोग हैं उस पर्टिकुलर क्षेत्र की एक अपनी प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी हो जाएगी, दूसरे क्षेत्र में दूसरी भाषा बोलने वाले लोग हैं तो उनकी अपनी प्रोविंशियल कमेटी हो जाएगी। इस तरीके से प्रोविंशियल कांग्रेस कमिटीज को लिंग्विस्टिक रीजन के बेसिस पर डिसाइड डिवाइड किया गया या लिंग्विस्टिक रीजन के बेसिस पर बनाया गया, ना कि अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए आर्टिफिशियल बाउंड्रीज के बेसिस पर बने हुए प्रोविंसेस के बेसिस पर। अब ये जो अलग अलग वेज थे जो गांधी जी ने अपनाए कि आप अपनी भाषा में बात करिए, लिंग्विस्टिक बेसिस पे आपने कांग्रेस कमिटीज बनवा दी, आपने छोटी छोटी जगहों पे कांग्रेस के ऑफिसेस खुलवा दिए, आपने कांग्रेस की सदस्यता दो आना चार आना छह आना कर दी, छह आना कर दी, और इस तरीके से उसके बाद में आपने प्रजामंडल की स्थापना करवा दी प्रिंसली स्टेट्स में, जहां पर आप अगर कांग्रेस वगैरह के ऑफिसेस नहीं खोल सकते थे। सब कुछ कर करा के आपने बेसिकली किया ये ये जो अलग अलग तरीके गांधी जी ने लगाए थे, इसके कारण आपका जो राष्ट्रवाद था, आपका जो नेशनलिज्म था, ये जो भावना थी कि पहले हिंदुस्तानी इसके बाद कुछ और, ये जो राष्ट्रवाद है वो हिंदुस्तान के ऐसे ऐसे इलाकों तक फैल गया है, इतने इतने ऐसे ऐसे तबकों तक पहुंच गया जो लोग पहले राष्ट्रवाद की भावना से और आपका ये नेशनलिज्म के फीलिंग से, इन सारी चीजों से बहुत अछूते थे, जिन जिन लोगों को, को आप बेसिकली ला नहीं पाए थे अपने मास मूवमेंट में या नेशनल मूवमेंट में आप जोड़ नहीं पाए थे, उन सारे लोगों को गांधी जी के इन सारे तरीकों की मदद से जोड़कर नेशनल मूवमेंट का पार्ट बनाया गया। इस टाइम पीरियड तक एक चीज और हुई थी, ना सिर्फ आपका जो जन समर्थन था, जो आपके मासेस थे या फिर आपके जो गरीब और शोषित वर्ग के लोग थे, किसान और मजदूर थे, वो गांधी जी के साथ में आकर जुड़े और उनके सपोर्टर बने। बट साथ ही साथ काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्पेरस बड़े बड़े रिच बिजनेसमैन वगैरह और इंडस्ट्रियलिस्ट वगैरह जो थे वो भी गांधी जी के सपोर्ट में आ गए, गांधी जी के सपोर्टर हो गए और इनको काफ़ी ज़्यादा खुलकर सपोर्ट करने लगे। एक बहुत बड़ी वजह जिसके कारण आपके जो रिच और प्रॉस्पेरस बिजनेसमैन गांधी जी के सपोर्ट में निकल कर आए थे वो ये थी कि इन लोगों को एक बात समझ में आई थी कि अगर देश आज़ाद होता है तो ये जो आज़ाद भारत होगा इसमें उनके साथ में बिजनेस में जो ब्रिटिश कॉम्पिटिटर्स हैं, अगर कोई एक इंडियन कंपनी है और उसी के और वो कोई सामान बना रही है, उसी के कॉम्पिटिशन में अगर कोई दूसरी ब्रिटिश कंपनी और वो भी वही सामान बना रही है, तो अंग्रेज हुकूमत के रूल्स और रेगुलेशंस ऐसे थे इंडिया में कि वो जो ब्रिटिश कंपनी थी उसको इंडियन कंपनी के कंपैरिजन में कुछ ना कुछ फेवर्स या फिर कुछ ना कुछ फायदा दिया जाता था अननेसेसरीली। एक कह सकते हैं कि आप भेदभाव किया जाता था उनका, इस तरीके की उनको इस तरीके की नियम शर्तें डाली गई थी कि इंडियन कंपनी को हमेशा नुकसान होता था या फिर वो डिसएडवांटेज की कंडीशन में रहती थी अपने ब्रिटिश कॉम्पिटिटर्स के कंपैरिजन में। तो काफी सारे रिच इंडस्ट्रियलिस्ट और बिजनेसमैन जो थे उनको एक बात समझ में आने लगी कि अगर देश आजाद होता है तो इस आजाद होने के साथ में जो ब्रिटिश कॉम्पिटिटर्स को अनड्यू आपके फायदे वगैरह दिए जाते हैं, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट फेवर्स देती है जिसके कारण ये लोग हमेशा एडवांटेज में रहते हैं, ये सारी की सारी चीजें खत्म हो जाएंगी। तो इससे होगा ये कि जो दूसरे आपके बिजनेसमैन हैं उनको ओपन जो आपका एक फेयर मार्केट मिलेगा, एक ऐसा मार्केट मिलेगा, एक ऐसा माहौल मिलेगा जिसमें किसी तरीके का कोई भेदभाव नहीं हो रहा और वो लोग फिर खुलकर अपने बिजनेस में प्रॉस्पेरिटी ला सकते हैं और उसको बढ़ा सकते हैं और उसमें काफी ज्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। इस तरीके की थॉट प्रोसेस जो है काफी सारे इंडस्ट्रियलिस्ट की डेवलप हो रही थी, जिस तरह से गांधी जी के कंट्रोल में या गांधी जी के कमांड में मूवमेंट वगैरह आपका आगे बढ़ रहा था। तो काफी सारे आपके जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, जैसे कि जीडी बिरला साहब एक हुआ करते थे, आज भी बिरला ग्रुप एक बहुत बड़ा ग्रुप है, तो जीडी बिरला साहब हो गए, ये खुलकर इंडियन नेशनल मूवमेंट को जो है सपोर्ट करते थे जीडी बिरला और इसी तरीके के कुछ और जो बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट वगैरह थे वो लोग खुलकर इस पर्टिकुलर विचार के साथ में कि एक, एक आजाद भारत में ब्रिटिश कॉम्पिटिटर्स को किसी भी तरीके का फेवर जो है या फिर किसी भी तरीके का नाजायज फायदा नहीं मिलेगा इस थॉट, और सबको जो है बराबरी का मौका मिलेगा, सबको एक जैसा ट्रीट किया जाएगा। इस थॉट प्रोसेस के साथ में जीडी बिरला जैसे काफी सारे इंडस्ट्रियलिस्ट वगैरह खुलकर जो है इंडियन नेशनल मूवमेंट के सपोर्ट में थे। और कुछ ऐसे थे जिनको लगता था कि अगर बहुत खुलकर हमने सपोर्ट किया तो अंग्रेज हुकूमत हमारे खिलाफ एक्शन लेगी और हमारे लिए मुश्किलें खड़ी करेगी, तो वो लोग टैसिटली जो है इसको सपोर्ट किया करते थे। टैसिटली सपोर्ट करने का मतलब यह होता है कि आप अपने मुंह से ये नहीं बोलोगे कि भाई मैं आपके समर्थन में हूं या इस तरीके से, मगर आप एक्टिविटी ऐसी करोगे जिससे ये क्लियर हो जाएगा कि आप किसके सपोर्ट में हो या किसके सपोर्ट में नहीं हो। तो कई सारे बिजनेसमैन मुंह से कुछ नहीं बोलते थे, मगर उनकी एक्टिविटीज से दान दे दिया, चंदा दे दिया, सपोर्ट कर दिया, इन सारी चीजों की मदद से जो है एक बात क्लियर समझ में आती थी कि वो लोग भी जो है गांधी जी को और नेशनल मूवमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसका मतलब यह हुआ कि गांधी जी एक ऐसे लीडर के तौर पर निकल कर आ रहे थे जिनके जो एडमायरर्स थे वो समाज के हर तबके से निकल कर आते थे। इसमें गरीब किसान भी शामिल था और इसमें अमीर इंडस्ट्रियलिस्ट भी शामिल था। इंपॉर्टेंट बात है, इसको ध्यान रखिएगा। हालांकि ये दूसरी बात है कि गरीब किसान अगर गांधी जी को सपोर्ट कर रहा है तो उसके अपने कुछ रीजंस थे, उसकी अपनी कुछ वजूहात थी, और अगर आपका रिच इंडस्ट्रियलिस्ट जो सपोर्ट कर रहा है तो उसके अपने कुछ रीजंस थे, अपनी कुछ वजूहात थी, और दोनों के जो रीजंस थे वो एक दूसरे से मिलते जुलते नहीं थे, वो दोनों के रीजन डिफरेंट थे। किसान चाहता था इनको एक मसीहा के तौर पर देखता था जो इनके लिए सेल्वेशन लेकर आएंगे, मुक्ति लेकर आएंगे, colonial rules and all that. Industrialist इनको एक ऐसे व्यक्ति के तौर पर देखता था जो अगर देश आजाद करवाते हैं तो उसके बाद में एक फ्री मार्केट मिलेगा, एक ऐसा मार्केट मिलेगा जिसमें किसी के साथ किसी को कोई नाजायज फायदा नहीं दिया जा रहा है, किसी को किसी तरीके का अनड्यू फेवर नहीं दिया जा रहा है, सबको बराबरी से खुलकर खेलने का मौका मिलेगा। इस तरीके के जो अलग अलग आपके विचार थे उसके कारण समाज के दो ऑल टुगेदर दो तबके, सबसे ज्यादा गरीब और सबसे ज्यादा अमीर, दोनों जो हैं वो गांधी जी के सपोर्ट में आ गए। अब इस तरीके का पूरे हिंदुस्तान में कोई लीडर नहीं था जिसको समाज के इतने ज्यादा एक्सट्रीम दो मुहानों पे खड़े हुए जो तबके हैं समाज के, एकदम गरीब लोग जिनके पास खाने को नहीं है दो वक्त में, और एकदम अमीर लोग जो बहुत ज्यादा जो है पैसे वाले हैं, शान शौकत रखते हैं, इस दोनों तरह से जो है आपको सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। अब ये चीज भी जो है गांधी जी को अपने आप में बहुत ज्यादा यूनिक बनाती है। चलें जी आगे बढ़ते हैं। अब इसमें कोई शक की बात नहीं है कि गांधी जी जो हैं उनका खुद का रोल और उनके जो एक्शन थे वो बहुत ज़्यादा वाइटल थे आपका जो गांधी जी का मास सपोर्ट है उसको बढ़ाने के लिए। मगर इसके अलावा इनके जो सपोर्टर थे, इनके जो समर्थक थे, और खास तौर पे इनको जो यंग सपोर्टर थे और यंग समर्थक थे, उनका भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है एक खास तरीके के नेशनलिज्म को बढ़ावा देने में, जिसको कई बार गांधीयन नेशनलिज्म भी कहा जाता है। गांधीयन नेशनलिज्म या फिर गांधीवाद, गांधीवादी राष्ट्रवाद का मतलब यह होता है कि आप नेशनलिस्ट हो, आप सबसे पहले हिंदुस्तान को रखते हो, आपके लिए इंडिया सबसे पहले आता है, मगर साथ ही साथ आप गांधी जी के जो सिखाई हुई टेक्निक्स हैं, सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह और बाकी सारी चीजें, इन पर चलते हो। आप किसी तरीके की हिंसा के समर्थक नहीं हो, आप लोगों में बदलाव लाना आ, में बिलीव करते हो, ना कि लोगों से बदला लेने में बिलीव करते हो। इस तरीके का जो एक थॉट प्रोसेस था जिसके बेसिस पर गांधी जी की अपनी पूरी लाइफ थी, उनका पूरा कंडक्ट था, उसी बेसिस पर आपका जो गांधीयन नेशनलिज्म है वो उसकी फिलोसफी वगैरह बनी हुई है। अब ये जो पूरा का पूरा एक खास तरीके का नया नेशनलिज्म जो गांधी जी की विचारधारा के से ओतप्रोत था, वो गांधी जी की विचारधारा के इर्द गिर्द बुना गया था, जिसमें सत्य की बात की गई थी, अहिंसा की बात की गई थी, सामने वाले को बदलने की बात की गई थी, आत्मशक्ति की बात की गई थी, मगर बदले की और हिंसा की बात नहीं की गई थी। इसके बढ़ावे में सिर्फ गांधी जी के अपने एफर्ट्स ही जिम्मेदार नहीं है, इसके अलावा इनके जो फॉलोअर्स थे, खास तौर पर इनके जो यंग फॉलोअर्स वगैरह थे, उनका भी इसमें एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है। हुआ ये कि 1917 से 1922 के बीच में काफी ज्यादा टैलेंटेड और काफी ज्यादा एनर्जेटिक इंडियंस, काफी यंग इंडियंस ने गांधी जी को जो है ज्वाइन किया, अपने आप को गांधी जी को समर्पित किया और बोला कि हम आपके रास्ते पर चलते हुए नेशनल मूवमेंट में अपना योगदान देना चाहते हैं। अब इसमें काफी इंपॉर्टेंट और प्रोमिनेंट लीडर्स वगैरह के नाम आते हैं जो आगे जाकर जो है नेशनल मूवमेंट में काफी इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, और आजाद भारत में भी जिनका एक बड़ा, इनमें से कई सारे जो है इनका बड़ा कंट्रीब्यूशन आजाद भारत में भी रहा है। महादेव देसाई हो गए, वल्लभ भाई पटेल हो गए, जो बाद में सरदार वल्लभ भाई पटेल और हमारे देश के पहले गृह मंत्री बने। उसके बाद में जेबी कृपलानी साहब, सुभाष चंद्र बोस, अब्दुल कलाम अबुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू, सरोजिनी नायडू, गोविंद बल्लभ पंत और सी राजगोपालाचारी। तो ये सारे के सारे और भी बहुत सारे थे, मगर ये कुछ प्रोमिनेंट आपके जो नेशनलिस्ट लीडर्स वगैरह हैं, ये 1917 से 1922 के बीच में जुड़े और इन्होंने काफी बड़े लेवल पर जो है कंट्रीब्यूशन दिया है, काफी बड़े लेवल पर जो है काम किया है लोगों के बीच में गांधी जी के विचारों को फैलाने के लिए। और इस कारण भी जो है गांधी जी का जो जन समर्थन था वो काफी ज्यादा था। और इन विचारों के फैल, के फैलाव के कारण ये जो एक नए तरीके का प्रखर राष्ट्रवाद निकल कर आया है, जिसको हम लोग गांधीयन नेशनलिज्म कहते हैं, ये भी काफी ज्यादा फला फूला। और आज तक जो है कई लोग जो गांधीवादी कहलाते हैं वो बेसिकली इस गांधीयन नेशनलिज्म के जो है सपोर्टर हैं, इस गांधीयन नेशनलिज्म के मानने वाले हैं। चलें जी, तो ये सारे के सारे जो अब नाम मैंने यहां पर लिए हैं, ये जो सारे आपको अलग अलग नाम देखने के लिए मिल रहे हैं, जनरली ये सबके सब यंग हुआ करते थे, सत्रह से बाईस के बीच में मैक्सिमम लोग जो हैं यंग हुआ करते थे, बहुत ज्यादा ये उम्र दराज नहीं थे। गांधी जी के साथ में आकर जुड़े और गांधी जी के साथ में आकर जुड़ के इन्होंने फिर काफी अपने अपने क्षेत्रों में काम किया है। सारे के सारे अलग अलग क्षेत्रों से आते थे, कोई बंगाल से आ रहा है, कोई महाराष्ट्र से आ रहा है, कोई गुजरात के इलाकों से आ रहा है, कोई आपका नॉर्थ की तरफ से है, कोई साउथ में एकदम एक्सट्रीम तमिलनाडु और मद्रास के इलाकों से आ रहा है। तो सबके सब अलग अलग रीजन से आते थे, सबके अपने अपने रिलीजियस ट्रेडिशंस अलग थे, कल्चर अलग था, कस्टम्स अलग थे। सब होने के बाद में भी उन्होंने गांधी जी के रास्ते पे, पे वो चले और उन्होंने अपने गांधी जी के रास्ते पर चलते हुए अपने जो एग्जाम्पल सेट किए उसकी मदद से काउंटलेस दूसरे हिंदुस्तानी जो हैं वो इंस्पायर हुए कांग्रेस ज्वाइन करने के लिए, कांग्रेस के लिए काम करने के लिए, देश के लिए काम करने के लिए और मूवमेंट वगैरह में जुड़ के अपना कंट्रीब्यूशन देने के लिए। इससे हुआ यह कि गांधीयन नेशनलिज्म जो है वो बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया। गांधी जी की मास फॉलोइंग पागलपन के लेवल को क्रॉस कर गई, लोग जन समर्थन ऐसे एक्सट्रीम लेवल्स पर पहुंच गया जिसके बारे में सोचा नहीं जा सकता था। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली राष्ट्रवाद या नेशनलिज्म जिसके बारे में गांधी जी ने 1916 में फरवरी में कहा था यहाँ आपका बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में कि ये नेशनलिज्म का जो अभी आप बातें कर रहे हो ये सिर्फ एक इलीट फेनोमेनन है, इसमें सिर्फ आपके संभ्रांत वर्ग के लोग जुड़े हुए हैं, जब तक आप इसमें गरीबों को शामिल नहीं करेंगे इसका कोई सेंस नहीं बनता। अब ये लम्हा आ गया था, वो वक्त आ गया था कि ये नेशनल मूवमेंट पूरा का पूरा ट्रांसफॉर्म हो गया था, डिफ्लेक्ट हो गया था मासेस की तरफ, और अब गरीब जो है इसमें मेन स्ट्रीम में आगे निकल कर आ रहे थे। अब नेशनल मूवमेंट या राष्ट्रवाद की बात चार पढ़े लिखे डॉक्टर या लॉयर्स के आपका टेबल पे होने वाला डिस्कशन नहीं था, अब ये जमीन पर होने वाले धरने, प्रदर्शन, स्ट्राइक, सब चीजें थी जिसमें जो बेसिक थी या जो आत्मा थी वो थी अहिंसा का विचार। तो जैसा कि हम लोगों ने बात करी थी कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में गांधी जी को अरेस्ट किया गया था और उनके ऊपर सिडिशन का मुकदमा लगाया गया था और सिडिशन के मुकदमे के तहत उनको फिर छः साल की सज़ा दी गई थी। हमने ये भी देखा था कि जिस जज ने ये मुकदमे में सज़ा सुनाई थी उन्होंने ये भी कहा था कि अगर किसी तरीके की ऐसी परिस्थितियां बनती हैं कि भारत सरकार आपको ये आपकी सज़ा कम कर कर आपको जल्दी छोड़ देती है तो मुझसे ज़्यादा खुशी और किसी को नहीं होगी। बाद में वही हुआ, इनको छः साल की सज़ा दी गई थी 1922 में, उस हिसाब से इनको लगभग 1928 तक जेल में रहना चाहिए था, मगर गांधी जी को फरवरी 1924 में जेल से रिहा किया गया। एंड फिर वही जो बात जज ने कही थी कि आपको जल्दी छोड़ दिया जाएगा, तो मुझसे ज़्यादा खुशी किसी को नहीं होगी। ना सिर्फ उन जज साहब को खुशी हुई होगी, मगर हज़ारों लाखों जो भारतीय थे सबके सब जो है इस बात से खुश हुए होंगे, उनको अच्छा लगा होगा, उनको संतुष्टि मिली होगी कि गांधी जी को जेल से रिहा कर दिया गया। तो फाइनली फरवरी 1924 में गांधी जी की सज़ा कम कर कर इनको छोड़ा जाता है। अब ये ये डिसाइड करते हैं कि ये अपना जो अटेंशन है ये दो चीज़ों की तरफ लगाएंगे। पहला तो ये जो खादी का प्रमोशन है उसकी तरफ लगाएंगे। खादी का मतलब क्या, अपना खुद का चरखा चलाकर जो खद्दर का कपड़ा आपने घर पे बनाया है, जिसको हिंदी में हम लोग खादी बोलते हैं, एक तो ये इसके प्रमोशन और इसके प्रचार प्रसार में लगेंगे, लोगों को इंस्पायर करेंगे कि चरखा चलाओ और अपना कपड़ा खुद बनाओ, खादी वगैरह जो है इसका कपड़ा बनाया जा, इसको बना बनाया जाना चाहिए अपनी, चाहे आप किसी भी कास्ट से हो, कम्युनिटी से हो, रिलीजन से हो, घर बैठ के चाहे एक घंटा चलाओ, मगर चरखा वगैरह चलाकर खद्दर का कपड़ा बनाइए, खादी बनाइए। एक तो इसके प्रमोशन में अपने आप को लगाएंगे। दूसरा इन्होंने डिसाइड किया कि अनटचेबिलिटी के एबॉलिशन के लिए मैं अपने आप को समर्पित करूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि गांधी जी के जो सबसे बड़े कॉन्ट्रीब्यूशंस में से एक है वो है अस्पृश्यता या फिर अनटचेबिलिटी के खिलाफ उनका अभियान। एक ऐसा देश जिसमें अनटचेबिलिटी की प्रथा हजारों सालों से चल रही है और जिसके कारण काफी ज्यादा शार्प सोशल डिस्टिंक्शंस वगैरह क्रिएट हो गए हैं। एक पर्टिकुलर वर्ग अगर दूसरे पर्टिकुलर वर्ग के साथ में अमानवीय व्यवहार कर रहा है और उसके पीछे अगर वो इस तरीके की आ, कोई फिलॉसफी या इस तरीके की किसी लॉजिक को रख रहा है जो हजारों सालों से जो है समाज में आ, शामिल है, समाज में जो है एक घुन की तरह लगा हुआ है और समाज को धीरे धीरे खा रहा है, इस तरीके की प्रथाओं के खिलाफ गांधी जी का ये डिसाइड करना कि इनका समूल इनका जो समूल जो है नाश जरूरी है और मैं इसके अबॉलिशन के लिए अपने आप को लगाऊंगा, ये सोचकर गांधी जी ने फाइनली अनटचेबिलिटी के खिलाफ काम करना शुरू किया। बहुत हद तक हिंदुस्तान में आज जो अनटचेबिलिटी काफी हद तक कम हो गई है, बहुत हद तक खत्म हो गई है, कई जगहों पर ना के बराबर है। एक ऐसी प्रथा जो हजारों सालों से चली आ रही है, पचास से सत्तर साल के टाइम पीरियड में अगर इस तरीके से समाज से गायब हुई है, मैं ये नहीं बोलता कि पूरी तरह से समाप्त हो गई है या किसी ना किसी फॉर्म में प्रैक्टिस नहीं हो रही, आज भी काफी जगहों पर भेदभाव है, मैं मानता हूं इस बात को, मगर फिर भी एक बहुत बड़े लेवल पर फिफ्टी टू सेवेंटी ईयर्स के अंदर अंदर अगर एक ऐसी समस्या जो हजारों सालों से हिंदुस्तानी समाज का हिस्सा रही है उसे अगर खत्म किया गया है और उसमें अगर किसी व्यक्ति ने एफर्ट दिया था तो फिर वो एफर्ट अपने आप में अन आप कह सकते हैं अनकंपेरेबल है, उसका कोई अपना एक दूसरा पैरेलल आपको नहीं मिलता जिसके साथ में आप कंपेयर कर सको। तो गांधी जी ने अपने ये डिसाइड किया कि वो अनटचेबिलिटी के अबॉलिशन में अपने आप को लगाएंगे एंड नो डाउट गांधी जी ने जो जबरदस्त काम अनटचेबिलिटी को कम करने के लिए, मिटाने के लिए किया, उसी का नतीजा है कि आज अस्पृश्यता हिंदुस्तानी समाज से 90-95% तक खत्म हो गई है। कुछ जगहों पर थोड़ा बहुत किसी ना किसी फॉर्म में प्रैक्टिस हो रही है, मगर वो भी वक्त के साथ में धीरे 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 समाज से चली जाएगी। मगर हजारों सालों से जिन चीजों ने बेड़ियों में बांध रखा था, अगर 50, 60, 70 सालों में समाज उनसे बाहर निकला है तो उसके पीछे गांधी जी का एक बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि उन्होंने डिसाइड किया था कि मैं अनटचेबिलिटी के अबॉलिशन में अपने आप को लगाऊंगा। अब सवाल यह उठता है कि गांधी जी आखिर ये क्यों कर रहे थे, अनटचेबिलिटी के खिलाफ वो क्यों काम कर रहे थे? कोई दूसरा लीडर इतना ज्यादा प्रखर होकर अनटचेबिलिटी के खिलाफ काम करता हुआ नहीं दिखता। अगर मैं मेन स्ट्रीम की बात कर लूं, डॉक्टर अंबेडकर इसमें लगे हुए थे नो डाउट, बट वो अनटचेबल्स के लीडर थे।
दूसरे जो आपके लीडर्स वगैरह थे वो इस पर कुछ लिप सर्विस दिया करते थे, वो बोल देते थे कि हाँ ये चीज ठीक नहीं है, मगर किसी ने अपने आप को पूरी तरीके से डिवोट नहीं किया अनटचेबिलिटी को अबॉलिश करने के लिए, किसी ने जाके अपना पूरा जीवन जो है उस चीज में नहीं दिया। तो सवाल ये उठता है गांधी जी ने आखिर ऐसा क्यों किया? जवाब यह है कि गांधी जी सिर्फ एक पॉलिटिशियन नहीं थे, मगर साथ ही साथ गांधी जी एक सोशल रिफॉर्मर भी थे। और यह बात अभी नहीं है कि अभी अभी इन्होंने करना शुरू करी, जब ये साउथ अफ्रीका में थे ये तब से इस बात को कह रहे थे कि जब तक आपका जो हिंदुस्तानी समाज है अपने अंदर के भेदभाव नहीं मिटाएगा तब तक वो अंग्रेज समाज से या अंग्रेजों से ये कहने का अधिकारी नहीं है कि अंग्रेज उनके साथ में अत्याचार कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं किसी ना किसी लेवल पर हिंदुस्तानी समाज में जात के बेसिस पर, जाति के बेसिस पर, कास्ट के बेसिस पर, रिलीजन के बेसिस पर या जेंडर के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन हो रहे हैं और इनको नहीं मिटाया गया तो आजादी मांगने का ना तो हमारे पास कोई राइट है, ना हमारे पास अंग्रेजों से ये कहने का राइट बनता है कि भाई आप हमारे साथ में गलत कर रहे हैं। इसलिए गा, गांधी जी ना सिर्फ एक पॉलिटिशियन थे बल्कि एक सोशल रिफॉर्मर भी थे। तो उन्होंने अपनी जिम्मेदारी समझते हुए ये डिसाइड किया कि एक तो खादी का प्रमोशन और दूसरा अनटचेबिलिटी के एबॉलिशन के लिए मैं अपने आप को लगाऊंगा। इनका यह मानना था कि अगर आप ये चाहते हो कि आप असल में आजादी के अधिकारी हो, अगर आपको फ्रीडम का वर्थ के लिए वर्थी बनना है, अगर आप एक्चुअल में ये चाहते हो कि आप फ्रीडम डिजर्व करो, तो उसके लिए आपको अपने अंदर के सोशल लेवल्स को मिटाना जरूरी है। चाइल्ड मैरिज होगी, अनटचेबिलिटी होगी, आपको इसको मिटाना जरूरी है। आप एक तरफ ये नहीं कह सकते कि अंग्रेज आपके साथ में अत्याचार कर रहा है, आपके साथ में भेदभाव कर रहा है, और दूसरी तरफ आप किसी को यह बोल दो कि आप अनटचेबल हो और कास्ट के बेसिस पर आप मेरे को छू लिए छू गए तो फिर मैं आ, मैं जो है अपवित्र हो जाऊंगा और मुझे स्नान करना पड़ेगा। अगर आप इस तरीके की बातें कर रहे हैं तो फिर आप अंग्रेजों से यह कहने के अधिकारी नहीं हो जाते या अधिकारी नहीं रहते कि भाई आप जो हैं हमारे साथ गलत कर रहे हैं और हमें आजादी दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आप अंग्रेजों से आंखों में आंखें डालकर यह बोलें कि आप गलत हैं और मुझे आजादी चाहिए आपसे, आप मेरे देश का शोषण कर रहे हैं, आप मेरे समाज का शोषण कर रहे हैं, आप मेरा शोषण कर रहे हैं और ये गलत है, अगर आप आंखों में आंखें डाल के बोलना चाहते हैं और अपनी आजादी जीतना चाहते हैं तो उसके पहले आपको अपने अंदर से इन कमियों को निकालना होगा, तभी आप मॉरली जो है अपराइट होके ये बात को कह पाएंगे, तभी आप मॉरली अंग्रेजों के सामने खड़े होके इस बात को कह पाएंगे कि मेरे साथ गलत हो रहा है और मुझे आजादी चाहिए। उसके पहले ये चीज नहीं हो पाएगी। इसी लॉजिक के साथ में उन्होंने इस पर्टिकुलर एस्पेक्ट्स पे काम किया। एंड नो डाउट गांधी जी को सल्यूट है, उनके प्रयासों का एक बहुत बड़ा नतीजा है कि हजारों सालों की एक कुरीति जो बन गई थी, एक बहुत गलत प्रथा जो पड़ गई थी हिंदुस्तान में, वो धीरे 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 ही सही मगर 60-70 सालों के अंदर अंदर काफी 90-95% तक कम से कम बड़े क्षेत्रों से हिंदुस्तान के निकल चुकी है। चलें जी, इसके अलावा इनका यह भी मानना था कि जो अलग अलग धर्मों को मानने वाले हिंदुस्तानी हैं इनको एक दूसरे के प्रति जेन्युइन टॉलरेंस पैदा करना पड़ेगा। एक होता है कि आप दिखावे के लिए ये बोलो कि भाई मैं तो जो है सबका सम्मान करता हूं, ये करता हूं, वो करता हूं। दूसरा, आप मन से जो है किसी को एक्सेप्ट करो, मन से किसी का सम्मान करो, मन से उसको जो है उसके लिए टॉलरेंस आप लेकर आओ। ये नहीं हो कि क्योंकि वो आपके रिलीजन से नहीं है तो फिर आप उसके प्रति एक घृणा या द्वेष का भाव रखो, या फिर अपने मन में ये थॉट प्रोसेस लाओ क्योंकि आपके रिलीजन अलग अलग हैं तो फिर आप में जो है डिस्टिंक्शन किया जाना चाहिए। गांधी जी का कहना यह था कि सिर्फ आप मुंह से बोलने वाली बात नहीं होनी चाहिए, जेन्युइनली हिंदुस्तान के जो अलग अलग धर्मों को मानने वाले लोग हैं उनको एक दूसरे के प्रति जो है टॉलरेंस डेवलप करना पड़ेगा। दूसरे शब्दों में वो इस देश की जो दो मेजर कम्युनिटीज थी या दो जो मेजर रिलीजियस कम्युनिटीज थी या दो मेजोरिटीज थी, लार्जेस्ट मेजोरिटी और सेकंड लार्जेस्ट मेजोरिटी, उनके बीच में यूनिटी की बात कर रहे थे या हिंदू मुस्लिम हार्मनी या हिंदू मुस्लिम यूनिटी की बातचीत कर रहे थे। ये, ये आपका रिलीजियस फ्रंट पर या सामाजिक फ्रंट पर उनके सारे उनके जो विचार थे। इकोनॉमिक फ्रंट पर या आर्थिक फ्रंट पर गांधी जी का कहना यह था कि हिंदुस्तानियों को सेल्फ रिलायंट होना पड़ेगा। अगर हिंदुस्तानी ये चाहते हैं कि वो असल में आजाद हों तो ये सिर्फ एक पॉलिटिकल आजादी या राजनीतिक आजादी नहीं हो सकती कि आपके ऊपर अभी अंग्रेज राज कर रहे हैं, अंग्रेज चलेगा और हिंदुस्तानियों ने राज करना शुरू कर दिया और आप आजाद, आपने ये बोलना शुरू कर दिया कि आप आजाद हो गए, ये सच नहीं होगा। अगर आपको असली मायनों में आजादी चाहिए तो फिर आपको इकोनॉमिक लेवल पर भी आजाद होना पड़ेगा और इकोनॉमिक लेवल पर आजाद होने के लिए आपको सेल्फ रिलायंट होना बहुत जरूरी है। और सेल्फ रिलायंस के लिए उनका कहना यह था, एक तो जरूरतें कम होनी चाहिए और दूसरा मैक्सिमम आपकी जरूरतों की चीजें आपको प्रोड्यूस करना आनी चाहिए। <clears throat> इसके सिंबल के तौर पर वो इस्तेमाल करा करते थे चरखे का और स्पिनिंग वगैरह के ऊपर वो काफी ज्यादा जोर दिया करते थे। तो इसीलिए गांधी जी का कहना यह था कि इकोनॉमिक फ्रंट पर हिंदुस्तानियों को सेल्फ रिलायंट होना होगा और इसीलिए मैं स्ट्रेस देता हूं इस बात पे कि हैंडमेड आपका जो खादी वगैरह है वो पहनिए, ना कि mill made cloth imported from overseas वो आप पहनिए। इसकी वजह यह है कि इससे आपको एक बात समझ में आएगी कि जो कपड़ा है वो one of the basic requirement है, उसके बिना आप समाज में निकलते नहीं है। अगर वो कपड़ा तक आप, अगर आप अपना खुद बना सकते हैं तो एक इंडिकेशन है कि बाकी सारी चीजें भी आप कर सकते हैं। और एक मैसेज था कि हर चीज जो है हिंदुस्तान खुद कर सकता है अपने ऊपर, मगर भरोसा होना जरूरी है, आत्मशक्ति होना जरूरी है और सेल्फ रिलायंट होना रिलायंस होना जरूरी है। तो ये जो है गांधी जी के अलग अलग विचार थे और ये सारी चीजें जो हम लोग पढ़ते हैं तो जो सही मायनों में एक बात निकल कर आती है, People's Leader जो टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं, हमको यहां पर सच में समझ में आता है कि वाकई में ये जो व्यक्ति हुआ है, ये जो व्यक्ति हुए थे, ये सच मायने, सही मायनों में जननायक थे। ना सिर्फ ये पॉलिटिकल लीडरशिप प्रोवाइड कर रहे थे बट साथ ही साथ ये हर तरीके से समाज में रिफॉर्म लाने की कोशिश कर रहे थे ताकि हिंदुस्तान जो बुरी तरीके से क्रिपल हो गया है, ना सिर्फ वो अपने पैरों पर खड़ा हो सके, चल सके, दौड़ सके, मगर दुनिया में अपना जो सही स्थान है उसको हासिल कर सके। तो ये सारी चीजें जो हैं गांधी जी को यूनिक बनाती हैं और नो डाउट गांधी जी एक People's Leader थे, वो सच सही मायनों में जन, जनता के नायक थे, वो सही मायनों में जन नायक। So with this we come to the end of the session. आज के सेशन में हम लोगों ने ये देखा है कि गांधी जी जो एक People's Leader थे, जिनको ये कहा जाता था कि ये जननायक थे, तो आखिर क्या वजूहात थी, क्या वो रीजंस थे जिसके कारण इनको जननायक कहा जाता था, या फिर ये माना जाता था कि गांधी जी जो हैं वो सही मायनों में मासेस के लीडर हैं, वो सही मायनों में जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं। उनके अलग अलग एस्पेक्ट्स हम लोगों ने देखे कि क्यों इस बात को कहा जाता था। साथ ही साथ हम लोगों ने इस बात को और देखा है, इस बात को और नोटिस किया है कि क्या रीजंस वगैरह रहे हैं कि गांधी जी इतने फेमस थे, इतने पॉपुलर थे, क्या।
वो वजूहात थी जिसके कारण गांधी जी जनता के साथ में इस तरीके से कनेक्ट बनाते थे और उनका जो कनेक्ट होता था वो दूसरे लीडर से किस तरह से अलग होता था, किस तरीके से वो इमोशनल इमोशनली जो है जनता के साथ में एको कर पाते थे, जनता के साथ में जुड़ पाते थे। इन सारी बातों को हम लोगों ने देखकर आज के लेक्चर में खत्म किया। नेक्स्ट जो हमारा हमारा लेक्चर रहने वाला है उसमें हम लोग एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट डिस्कस करेंगे और वो रहेगा सॉल्ट सत्याग्रह का। जो सॉल्ट सत्याग्रह गांधी जी ने किया है उसकी हम लोग पूरी केस स्टडी करेंगे। नमक सत्याग्रह आखिर क्यों किया गया, क्यों नमक सत्याग्रह या फिर नमक कानून जो है उसके खिलाफ गांधी जी ने दांडी मार्च निकाला और इसके क्या रेपरकशंस हुए नेशनल लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल पर, इन सारी चीजों को हम लोग अगला जो हमारा टॉपिक रहने वाला है सॉल्ट सत्याग्रह अ केस स्टडी, उसमें हम लोग देखेंगे, मगर वो बातचीत हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। आज का जो सेशन है वो हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। खत्म करने के पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, आप लोग Magnet Brains की हमारी वेबसाइट पर जाइए, यहां पर सारा का सारा एजुकेशन 100% आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाता है। Magnet Brains की एक खासियत है, ये कभी आपसे ये नहीं बोलेगा कि दो लेक्चर हमसे फ्री में पढ़ो और उसके बाद के लिए भाई आपका जो अगला कोर्स आपको पढ़ना है उसको आप, उसके लिए आपको पैसे देना पड़ेंगे, ऐसा नहीं होगा। अगर हमने आपसे ये बोला है कि एजुकेशन यहाँ पर 100% फ्री ऑफ कॉस्ट है तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये हमारा कमिटमेंट है, हम लोग इस पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। We are not going to do this कि दो लेक्चर्स आपको पढ़ाए जाएं या तीन चैप्टर पढ़ा के फ्री में हम लोग ये बोलेंगे भाई बचे हुए के लिए आप हमें पेमेंट करें, ऐसा नहीं होने वाला है। यहाँ पर सारा का सारा सिलेबस, सारा का सारा कोर्स, सारे लेक्चर, सारे वीडियोस, जितना भी कंटेंट और रिसोर्सेज हैं, सब कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाएगा। Now that's a commitment. तो Magnet Brains की हमारी वेबसाइट पर जाएं, सारा क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक, इनफैक्ट एनटीएसई और ओलंपियाड के लिए भी आपको यहाँ पर जो कंटेंट है फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाता है। धीरे धीरे हम लोग दूसरे एग्जामिनेशंस के क्षेत्र में भी वेंचर कर रहे हैं, तो वो भी वक्त के साथ में जुड़ते चले जाएंगे। अब जो भी क्लास या जो भी सब्जेक्ट या जो भी एग्जाम का आपको पढ़ना है उस पर आप क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे वैसे ही उस पर्टिकुलर क्लास के सारी वीडियोस वगैरह निकल कर आ जाते हैं। अब जो भी वीडियो आप इसमें से देखना चाहते हैं उस पर क्लिक करें, सब एकदम ऑर्डर्ड फैशन में अरेंज किए गए हैं इस तरीके से कि आपको ढूंढने में कोई दिक्कत ना हो। बाकी कंटेंट आपको पता ही है हम लोगों का कैसा होता है। तो जितना भी आप पढ़ना चाहें पढ़ें, जितना भी आप सीखना चाहें सीखें, जितना भी आप समझना चाहें समझें, जितने भी आप नॉलेज गेन करना चाहें करें, और सीखने की अपनी जिज्ञासा को शांत करें, मेहनत करते चले जाएं, बढ़ते चले जाएं, अपने एग्जामिनेशंस में अच्छा परफॉर्म करें, अपने लिए बढ़िया करियर बनाएं, अपने माता पिता के लिए गर्व के पल लेकर आएं और इस देश की तरक्की में, उन्नति में और प्रगति में अपना कंट्रीब्यूशन दें और विकास के पथ पर बढ़ते चले जाएं। इसी नोट पर I would be calling it the day and concluding the lecture. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.